सब्सक्राइब कीजिए Mahavidya Sadhak Pariwar Official चैनल को, बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए, ऑल ऑप्शन पर क्लिक कीजिए ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।
नमस्कार, मैं Mahavidya Sadhak Pariwar से बोल रहा हूँ, Official चैनल से बोल रहा हूँ। और आप ये देखिए, ये मैजिक, अब ये छोटा सा पेड़ है, इसको और पास ले जाओ, इसमें खजूर आ गए हैं इस बार। नॉर्मली इतने छोटे पेड़ में खजूर नहीं आते हैं, पर इतने छोटे पेड़ में भी खजूर आ गए हैं। और ये खजूर का पेड़ बहुत महँगा आता है। ये पेड़ ही आता है तीन साढ़े, इसका पेड़ को अगर आप खरीदने जाएँगे तो तीन साढ़े तीन हज़ार से कम का ये पेड़ नहीं पड़ता है। पर हाँ, इसमें आ गए हैं और आज आपके साथ हूँ। और एक्सटेंशन ऑफ सी हो गया है, समुद्र का स्वागत है भोपाल में, और समुद्र देवता भोपाल तक उठकर चले आए हैं। और जो बादल होते हैं, वर्षा के बादल होते हैं, उन्हें एक्सटेंशन ऑफ सी कहा जाता है हमारे शास्त्रों में, कि वो सीधे यहाँ तक आ गए हैं। हम तो समुद्र तक नहीं जा सकते, पर समुद्र स्वयं उठकर प्यूरिफाइड होकर इस इलाके में आ गया है। और अब चारों तरफ ये फ़ोटो सेशन शुरू हो गया। फ़ोटो सेशन मतलब ये चार महीने बहुत अहम अहम समय रहेगा। और इस अहम समय में आप देखेंगे कि सारे पेड़, जितने ज़्यादा पेड़ लगा सकते हैं लगा दीजिए, और जो आप इस फोटो सेशन में लगा देंगे वो पेड़ कभी नहीं मरते, वो हमेशा फलते हैं। दिस इज़ द ग्राउंड, इन्हें ग्राउंड कहा जाता है। स्पिरिचुअलिटी में ग्राउंड है, इनको एक ग्राउंड दिया गया है। ग्राउंड का मतलब समझ लीजिए कि एक स्थान और एक भूमि दी गई है। भूमिहीनता है एक तरह की, लोगों के पास ज़मीन नहीं है, पेड़ पौधों के पास ज़मीन नहीं है, और पूरे विश्व में यही चीज़ है, स्पिरिचुअली भी यही चीज़ है कि द ग्राउंड नहीं होता। लोग विदेशों से क्यों आते हैं गुरुओं को ढूंढते हुए? लोग पूरे विश्व, देखिए पानी आने लगा, लोग सब जगह से क्यों आते हैं? लोग विश्व के कोने-कोने से भारत क्यों आते हैं? आप बताइए क्यों आते हैं? उनको लगता है क्योंकि उनके पास वहाँ ग्राउंड नहीं है, द साइकोलॉजिकल ग्राउंड नहीं है, the spiritual ground is not there. वो स्पिरिचुअल ग्राउंड नहीं है जिसमें कि वो प्ले कर सके, मेडिटेटिव माइंड प्ले कर सके, मेडिटेटिव माइंड अपने आप खेल सके, नृत्य कर सके, हंस सके, मुस्कुरा सके, एक दौड़ सके, एक लंबी जगह हो, इतना घना और इतना बड़ा जगह चाहिए होती है उसको, तो वो उसे हम लोग ग्राउंड कहते हैं। और वो ग्राउंड बहुत मुश्किल से मिलता है। और इन पेड़ों को भी मैं यही कहता हूँ कि तुमको मैंने ग्राउंड दिया है, ये पूरी जगह दी है, और इस ग्राउंड के पीछे का बैकग्राउंड भी समझ लीजिए। इस, इस ग्राउंड के पीछे का बैकग्राउंड मैं आपके सामने खड़ा हूँ। मैंने कभी गरीबी नहीं देखी है, कभी दरिद्रता नहीं देखी है, कभी भूखमरी नहीं देखी है, और कभी पैसे के लिए किचकिच नहीं देखी है, और जो इच्छा थी उसको देखी है। और इस उम्र तक आकर अब मुझे ऐसा लगता है कि मुझे किसी से कोई शिकायत नहीं है, और किसी से कोई कंप्लेंट नहीं है, किसी के प्रति कोई गुस्सा नहीं है, कोई क्रोध नहीं है। और जो व्यक्ति आपके सामने खड़ा हुआ है, ही जय कृष्णा मतलब मास्टर्स रहे, उन्होंने ट्रेनिंग दी है, ट्रेंड बाय, एंड फिर उसके बाद ट्रेंड बाय सदगुरु स्वामी निखिलेश्वरानंद महाराज जी, उनकी ट्रेनिंग है, उनका, उनके कमांड में ट्रेनिंग, एक, एक स्पिरिचुअल कमांडो ट्रेनिंग होती है जो कहीं भी सर्वाइव कर सकता है, किसी भी कंडीशन में सर्वाइव कर सकता है, कैसे भी रह सकता है। उसके लिए उसको ट्रेनिंग की बहुत आवश्यकता पड़ती है, उसको नॉलेज की आवश्यकता पड़ती है, उसको देखभाल की आवश्यकता पड़ती है, उसको उचित एनर्जी की आवश्यकता पड़ती है। तो वो सारी एनर्जी गुरु प्रदान करते हैं। तो मैं ये कह सकता हूँ आपको कि मुझे उन्हीं लोगों की ट्रेनिंग मिली हुई है, इसलिए कहीं भी किसी भी ग्राउंड में मैं एक स्पिरिचुअल प्ले कर सकता हूँ। एक स्पिरिचुअली कहीं भी बैठा हूँगा, स्पिरिचुअल Meditation आ जाएगा, उतर आएगा और कहीं भी बैठकर एक अलर्टनेस आ सकती है। आप लोगों को भी देख सकता हूँ और इन पेड़ पौधों से भी यही कहता हूँ कि तुम लोग भी निर्भय होकर इस ग्राउंड में खेलते रहो, यहाँ बड़े होते रहो, यहाँ फल फूल से लदते रहो और हंड्रेड परसेंट सेफ हो, हंड्रेड परसेंट ट्रेंड आदमी और के हाथ में हो। और यही Meditation है। The entire world is meditating. Meditation कोई मनुष्यों की के लिए नहीं बना कि सिर्फ मनुष्य ही मेडिटेट करते हैं। जो ब्लॉसम करता है वो मेडिटेट करता है, जो खिल रहा है, जिसमें खिलने की क्षमता है, जिसमें विकसित होने की क्षमता है, जिसमें पूर्णता प्राप्त करने की क्षमता है, वो, वो मेडिटेट भी विदाउट Meditation वो नहीं आती है। तो इनको ये Meditation मिला हुआ है, यहाँ पे ये प्ले करेंगे, एंजॉय करेंगे लाइफ। और आप देखिए सारों चारों तरफ देखिए, और इस समय सब झूम रहे हैं, एवरीबडी is meditating here. और आ, इनको चिंता की ज़रूरत नहीं, इनको द ग्राउंड मिला हुआ है। और आप लोगों को भी, शिष्यों को भी मैंने द ग्राउंड दिया है। और ये एक विराटता होती है और ये विराटता बड़ी मुश्किल से मिलती है। तो बड़े गुरुजी ने हमेशा मुझे एक ही चीज़ कही, वो कभी शिष्य तो कहते ही नहीं थे, दामाद जी दामाद जी कहकर ही हमेशा बुलाते रहते थे, दामाद जी कहाँ हो, दामाद जी कहाँ हो, आओ इधर बैठो। तो उनका एक प्रेम रहा है, एक मेरे प्रति प्रेम रहा है, द मास्टर्स का मेरे प्रति एक प्रेम रहा है। जो भी उन्होंने कहा तुरंत वो चीज़ वो लोग पूरी कर देते हैं, पावर्स देते हैं। और Meditation की में करते करते बहुत सारी पावर्स आ जाती हैं, बहुत सारी छोटी मोटी चीज़ें जिन्हें आप सिद्धियाँ कहते हो वो आ जाती है। अब हम लोगों के साथ क्या है, अब अगर मेरे सामने से कोई व्यक्ति एक बार निकल जाए, सिर्फ एक बार मेरे सामने से कोई व्यक्ति निकल जाए, इधर आओ, ये देखो आप, निर्गुंडी कितनी अच्छी हो गई है। अगर कोई व्यक्ति मेरे सामने से एक बार निकल जाए, आप मेरे सामने से एक बार निकल जाइए बस, अंदर ही सारे सीटी स्कैन लगे होते हैं, सारे एमआरआई लगे होते हैं, सारे एक्सरे लगे होते हैं, सारी लेबोरेटरीज लगी होती हैं। मनुष्य के अंदर सब कुछ है, सारी चीज़ें लगी होती हैं और वो एक बार में आ, सारा ब्लड टेस्टिंग लगी होती है। एक बार आप मेरे सामने से निकल जाइए, एक बार आपका हाथ में देख लूँ, एक बार आप मैं अलर्टनेस से आपको देख लूँ।
आपको बारे में सब बता दूंगा मैं, आपका भविष्य क्या है, भूत क्या है, वर्तमान क्या है, आप क्या खाना खा के आए हो। ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं होती, एक्चुअली ये Meditation है। अब इसको लोग कह देते हैं कर्ण पिशाचनी साधना कह दोगे आप, इसको कह दोगे ये वर्त त्रिकाल सिद्धि है, या आप इसको कह किसी किसी भी नाम से दे सकते हो कि त्रिकाल सिद्धि है, ये है, भूत भविष्य वर्तमान को देखने की क्षमता है, पर ये Meditation से आ जाती है। ये Meditation का फर्स्ट स्टेज है, बहुत साधारण सी बात है। और आदमी का, आदमी को देख के आदमी आदमी का किस पास, पास चलने वाली चीज़ उसका नाम बोलती है, उसकी उम्र बोलती है, उसका एज बोलती है, उसका करने का तरीका क्या बोलती है, वो क्या खाता है, क्या पीता है, कैसे रहता है, कितना गुप्त पापी, क्या गुप्त पाप किए, क्या नहीं किए, क्या चाहता है, अंदर क्या है, बाहर क्या है, ये सारी चीज़ें मैं एक मिनट में देख के बता देता हूँ। शिष्य बड़े हैरान होते हैं, कभी-कभी किसी को पकड़ लाते हैं कि चलिए गुरुजी के पास, गुरुजी बता देंगे, पर सामान्य तौर पर मैं इसको उपयोग नहीं करता। क्या ज़रूरत है इसको उपयोग करने की? और the first part of meditation is alertness. आपका माइंड जितना अलर्ट होता जाएगा डे बाय डे, जितना अलर्टनेस होता जाएगा, उतना ज़्यादा आप आ, मान के चलिए कि ये सब चीज़ें छोटी मोटी सिद्धियाँ आ जाती हैं। आपको मैं एक बताता हूँ, बच्चा होता है, छोटा बच्चा होता है, छोटे बच्चे में क्या है, अगर दो साल तीन साल के बच्चे गिर जाए, हड्डी टूट जाए तो जुड़ जाती है, पता भी नहीं चलता, कम दवाइयों में जुड़ जाती है, दो महीने पंद्रह दिन बीस दिन में हड्डी जुड़ जाती है उसकी। अगर कहीं चोट लग जाए तो उसके पाँच दिन में चमड़ी आ जाती है बच्चे की। अगर छोटे बच्चे को आप कहीं देखो गिर जाएगा, कुछ बड़ी से बड़ी चोट लग जाए ठीक हो जाता है, पंद्रह दिन बीस दिन पच्चीस दिन में ठीक हो जाता है। वही अगर आदमी उम्र के साथ गिरता है तो आदमी ठीक नहीं होता है। वो क्यों नहीं होता है? आपने कभी ये देखा है कि छोटे बच्चे को दो साल तीन साल के बच्चे को एक मोबाइल पकड़ा दीजिए, वो सारे ऐप्स खोल लेगा, सारी चीज़ें क्या करता है क्या नहीं करता है वो सब चीज़ खोल लेता है, वो सब चीज़ समझ लेगा कहाँ क्या, फट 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 मोबाइल चला लेगा। चार साल पाँच साल के बच्चे तो ऐसा मोबाइल चलाते हैं कि आजकल के लोग भी नहीं चला सकते। पचास साल का आदमी भी वैसे मोबाइल को उपयोग नहीं कर सकता जितना चार पाँच साल के बच्चे कर ले। क्यों? क्योंकि उनमें एक गिफ्टेड चीज़ है कि वो they use the hundred percent mind, the capacity of mind, जो माइंड का इम्पैक्ट है वो हंड्रेड परसेंट यूटिलाइज कर लेते हैं। ये मेडिटेटिंग पावर, वो नेचुरली मेडिटेटिव होते हैं, वो हंड्रेड परसेंट यूटिलाइज कर लेते हैं, इसलिए सारा मोबाइल खोल लेते हैं। उनको कौन सिखाने आता है? कोई क्लासेस ली होती है उन्होंने मोबाइल सीखने की, कुछ नहीं ली होती, पर वो हंड्रेड परसेंट माइंड का इस्तेमाल करते हैं, इसलिए उनकी हड्डी भी जुड़ जाती है, उनको चोट भी जुड़ जाती है, वो बहुत जल्दी ठीक भी हो जाते हैं, फिर हंसने लगते हैं, खेलने लगते हैं, चोट लगने के दो घंटे बाद दौड़ना शुरू कर देते हैं और वो सारा मोबाइल खोल लेते हैं। ये हंड्रेड परसेंट माइंड की कैपेबिलिटी को यूज़ कर लेते हैं। जैसे जैसे आप बड़े होते जाते हैं, जैसे जैसे आपका ग्रोथ होता जाता है, आप अपने माइंड को दो परसेंट तीन परसेंट के आसपास ले आते हो। तीस पैंतीस साल की उम्र में तो दो परसेंट तीन परसेंट चार परसेंट ज़्यादा माइंड की का उपयोग हो ही नहीं पाता है। और एक बिग डायनेमो है माइंड। संसार का सबसे कॉम्प्लिकेटेड जो चीज़, कॉम्प्लिकेटेड मशीन है वो ह्यूमन बॉडी है। उसको बारे में अभी भी दस परसेंट पाँच percent science, from the science level दो परसेंट चार पाँच परसेंट लोग समझ पाए होंगे। Eighty percent ninety percent eighty percent के आसपास अगर आप स्पिरिचुअल लेवल पे जाएंगे, द ग्राउंड पे जाएंगे, तो आप अस्सी परसेंट माइंड को समझ जाएंगे। और जब अपने माइंड को खुद समझ जाएंगे, जब अपने माइंड के साथ आपका इंटरेक्शन हो जाएगा, the real friendship will come with you.
आप सबसे बड़ी बात है Meditation क्या है? Meditation में कॉन्फ्लिक्ट नहीं होना चाहिए कभी भी, कभी भी आपसी झगड़ा या क्वेरल की चांस नहीं है। इसमें आपका कम से कम 80% आपके, आपकी बॉडी के साथ फ्रेंडशिप होनी चाहिए, जो बहुत कम होती है। आप अपनी बॉडी को बहुत टॉर्चर करते हैं, अपने माइंड को बहुत टॉर्चर करते हैं, अपने आप को टॉर्चर करते हैं। लोग तो आजकल सुसाइड भी कर लेते हैं, सारी चीज़ें क्यों कर लेते हैं लोग? तो बहुत कुछ कर लेते हैं। भगवान बुद्ध आ, आ, मंगल मैत्री गाते थे। मैं तो बहुत छोटा सा मोबाइल यूज़ करता हूँ और भगवान बुद्ध मंगल मैत्री गाते थे और मंगल मैत्री का साउंड ही एक अलग होता था और ये पाली भाषा में होती है। और मैंने आपको कभी मंगल मैत्री नहीं सुनवाई है, पर आज आपको मैं कोशिश करता हूँ कि आप मंगल मैत्री सुने। मैं हमेशा उसको अपने मोबाइल में रखता हूँ, पता नहीं होगी कि नहीं होगी, मैं कोशिश करता हूँ देखने की, अगर होगी तो आपको ज़रूर सुनवाऊंगा। इसमें तो नहीं है मंगल मैत्री स्रोत, कहीं चला गया। तो एक मंगल मैत्री गान होता है और वो गान को हमेशा करते थे, उसमें वो ब्रह्मांड के पेड़ पौधों की सबसे मैत्री भाव में बात करते थे और उस मैत्री भाव के कारण उन, उनसे सभी लोग प्रेम करते थे। भगवान बुद्ध एक बार अपने शिष्यों से बहुत परेशान हो गए, क्योंकि शिष्य जहाँ होते हैं वहाँ पे बहुत झगड़े होते हैं, आंशिक मनुष्यों के मतभेद होते हैं, माइंड्स आपस में टकराते हैं। तो वो एक साल के लिए वर्षावास के लिए, दो साल के वर्षावास के लिए वन में चले गए। दो साल तक वो वन में रहे और वन में दो साल रहने के समय उनको आप देखेंगे उस समय तो उनको पशु पक्षी उनको खाना ला, बंदर उनको खाना ला के देते थे, हाथी उनको नहलाते थे, हाथी उनको सारी चीज़ें देते थे, सारे वन के अंदर पेड़ पौधे सब उनको प्रदान करते थे। तो दो वर्ष तक उन्होंने वर्षा वर्षावास अकेले एकांत में वृक्षों के साथ, पशु पक्षियों के साथ, सबके साथ किया और उस मंगल मैत्री का गान किया और उनको सारी चीज़ें वो प्रदान करते थे। तो ये भी एक विषय है। इन पेड़ों को भी स्पर्श किया जाता है, इन पेड़ों को भी ये दीक्षा दी जाती है, इनको भी ये कहा जाता है कि तुमको भी द ग्राउंड प्रदान किया गया है। इस द ग्राउंड के अंदर आप जितना चाहे उतना खेलो, जितना चाहे आप उतना विकसित हो, जितना चाहे आप उतना बड़ा हो। और ये ट्रू फ्रेंडशिप है, ये एक जिसे कहते हैं कि ट्रू फ्रेंडशिप होती है और उस फ्रेंडशिप से ही सब कुछ निकलता है। और ये Meditation और ये एक ध्यानस्थ अवस्था की एक परम स्थिति है कि ध्यानस्थ अवस्था में ये चीज़ें होनी चाहिए।
आगे हम फिर बात करते हैं। बोला था कि गुरुजी का पंडाल गिर गया था दशहरा मैदान में उन्नीस सौ चौरानवे में, और वो दशहरा मैदान था और उस पर पत्थरों के बीच में खूंटी गाड़ना बहुत मुश्किल होता है, पर इतनी तेज़ हवा आई, इतना तेज़ तूफान आया और इतनी तेज़ बरसात आई कि देखते ही देखते सारी खूंटियाँ उखड़ गईं, सारे खूंटे उखड़ गए और पंडाल धड़ाम से हो गया। तो जीवन में दो पक्ष हैं। जब आप आध्यात्मिक रूप से साधनात्मक होंगे, साधना साधनात्मक की तरह बढ़-, बढ़ेंगे, मेडिटेटिव, मेडिटेटिव होंगे, तो आपकी सारी खूंटियाँ उखड़ जाएंगी। ऐसी खूंटियाँ उखड़ जाती हैं जैसे कि मैंने आपको बताया, ये गुरुजी ने आने प्रथम परिचय गुरुजी ने यही दिया कि सारी खूंटियाँ उखड़ती चली गईं, एक एक करके खूंटी उसके उसमें बने रस्सियाँ उखड़ गईं और पंडाल धड़ाम से गिर गया और पूरी खूंटियाँ उखड़ गईं। तो जैसे जैसे आप जीवन में आगे बढ़ते जाएंगे Meditation करते हुए, एक लिबरल तरीके से आपकी सारी खूंटियाँ उखड़ जाएंगी। खूंटियाँ, आप दो काम हैं, आप खूंटियाँ गाड़ रहे हो और मैं खूंटियाँ उखाड़ने की बात कर रहा हूँ। आप जितनी मेमोरीज़ में रखते हो वेस्ट ऑफ आदमी क्या है, आदमी के अंदर जो मेमोरीज़ आप रख रहे हो वो वेस्ट ऑफ, वो वेस्ट ऑफ टाइम है, वेस्ट ऑफ लाइफ है। अब किसी ने मुझसे कहा कि आप यंग जनरेशन के लिए क्या कहना चाहते हो, यंग जनरेशन के लिए क्या कहूँ, बहुत दुख भी होता है और ये हज़ारों सालों से ये चला आ रहा है, एक लंबी कतारें चली आ रही हैं, जिससे पहले जिस, जिस कतार में, जिस भीड़ में उनके पूर्वज गए हैं, उनसे आने वाली जनरेशन्स गई हैं, उसी कतार में वे भी समाप्त होने की तरफ चले जा रहे हैं, वो भी नष्ट होने की तरफ चले जा रहे हैं। एक नष्ट होने का मार्ग चला हुआ है जिस पे लोग भेड़ों के समान, बकरियों के समान और एक ब्लाइंड माइंड से उसको फॉलो करते हुए चले जा रहे हैं, जहां कुछ नहीं है, सिर्फ नष्ट और नष्ट होना है और खूंटियां गाड़ने के अलावा कोई काम नहीं है। एक लंबी कतार देखते हैं। मैं अपने शिष्यों को देखता हूं तो उनको पिकअप कर, भीड़ में से निकालना चाहता हूं कि इस लंबी कतार में से मैं आपको निकाल लूं, आपको बचा लूं, नहीं तो आप भी पूरी तरह से वेस्ट हो जाएंगे, पूरी तरह से नष्ट हो जाएंगे और कुछ नहीं होगा। देखो कितने गाने हैं, अगर इतने गाने हैं, अगर आप गाने सुनते रहो पूरे विश्व के, तो सुनते सुनते पूरी ज़िंदगी बीत जाएगी, आप पूरा म्यूज़िक सुनते रहोगे। इतना इस, इतने प्रकार का म्यूज़िक बना गया है, इतनी पिक्चरें हैं कि अगर आप देखना चाहो तो जीवन की अंतिम डेथ बेड पर भी बैठकर आप, अ, पिक्चरें देखते हुए पूरा जीवन काट सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है, ये सुविधाएं उपलब्ध हैं। इतना, इतना सब कुछ। अगर आप युद्ध के बारे में पढ़ना चाहते हो तो युद्ध की इतनी कहानियां हैं, इतनी कहानियां हैं कि आप उन कहानियों को पढ़ते पढ़ते उनको, उनको देखते देखते आप बूढ़े हो जाओगे, बचपन से शुरू करोगे और एंड तक पहुंच जाओगे। इतनी ज़्यादा चीज़ें उपलब्ध हैं। तो आप क्या चाहते हो? ये एक बर्बादी का तरीका है। आप एक अनंत, अनंत दौड़ में लग गए जिसका कोई ठिकाना है ना कोई है ना कुछ है, और आप एक तरह से अंत हो जाओगे। ये मस्तिष्क पूरी तरह से अंत हो जाएगा। और अगर सिर्फ आपने एक हैबिट्स डालनी, और वो हैबिट्स डालनी कि मुझे तो पूरे विश्व में घूमना है, मैं आपको दावा कर सकता हूं, आप पूरा विश्व घूमते रहिए फिर भी आप विश्व पूरा नहीं घूम पाएंगे। आप सो कॉल्ड विश्व को घूम पाएंगे और पूरी ज़िंदगी निकल जाएगी, आप मर जाएंगे, आप घर भी नहीं लौट पाएंगे। आप अगर सोच लो कि मुझे पूरे विश्व की एक फैनेटिक बना लो लाइफ में, एक जिसे कहते हैं कि विक्षिप्त सोच बना लो कि मुझे तो विश्व की पूरी नदियां देखनी है। आप देखते रहो नदी, एक एक नदी देखते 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 अगर आप 16 साल की उम्र में भी निकलोगे तो 106 साल की उम्र अगर आप जीना चाहते हो, 96 साल या 86 साल में भी आप पूरी विश्व की नदियां नहीं देख पाओगे। ये कुछ नहीं है, ये जिस किसे कहते हैं ना एक चेज़ है, एक भागने की प्रक्रिया है। और इस भागने की प्रक्रिया में मैं देख रहा हूँ कि ये बहुत दिनों से चला आ रहा है, अनंत काल से यही चला आ रहा है। आप इसको भी अपनी आदत में डाल लीजिए और अपने आप को नष्ट कर लीजिए। सबसे बड़ी चीज़ है स्पिरिचुअलिटी के लिए कि आपके माइंड को आप हैबिचुअल मत बनाइए। आप अपने माइंड को एम्प्टी नहीं रखते हैं। आपको 24 घंटे अपने माइंड को बिजी रखने के लिए कुछ ना कुछ चाहिए होता है। आप जो आप मैंने देखा अभी जैसी 3-4 महीने की स्थिति आई, लोग डिप्रेशन आ गए, सब जगह आप देखिए, पेपर पढ़िए, कुछ भी पढ़िए, सारी जगह डिप्रेशन की बातें आ रही हैं, लोग अवसाद में ग्रसित हो गए। आइए अब मैंने जो गुफा तैयार किया आप उसको देखिए। बरगद का पेड़ देख रहे हो आप, ये दिस इज द मैजिक. ये इसकी जड़ें आ रही हैं ऊपर से नीचे तक, आप देख रहे हैं पूरी की पूरी जड़ें कहाँ से आ रही हैं। और ये आपको कभी Nikhildham के पास इधर दिखाओ, दिस इज लाइफ, ये लाइफ चली आ रही है, ये जीवन है, ये Meditation है। हर विपरीत परिस्थिति में ये आप ये देखो इसकी जड़ें कहाँ से निकल रही हैं। अब आपको मैं दिखाता हूँ, आइए। ये जो आप लैंग्वेज देख रहे हैं, ये लैंग्वेज अभी की नहीं है, ये, ये चित्र देखो आप, ये अभी का बनाया हुआ चित्र नहीं है, ये आदि मानव के ज़माने का बनाया हुआ चित्र है। आगे आओ, ये आप देखो, ये लिखावट भी इस ज़माने की नहीं है। आप देख रहे हैं पूरी चीज़ों को, ये देखिए आप, ये कैसे इसमें निकल आए हैं। नीचे उस गुफा को उधर से दिखाओ, आप थोड़ा दूर जाओ, वहां से करो शूट, पूरी गुफा को दिखाते हुए नीचे जाओ। तो मैं आपसे कह रहा था, आप यहाँ से देखिए कितनी गु-, खूबसूरत गुफा है ये। कभी आप Nikhildham आए तो यहाँ पे ज़रूर आइएगा, साइड में दिखाओ, इस साइड में। कभी आप Nikhildham आए तो यहाँ पे ज़रूर आइएगा। अब ले आओ कैमरा इधर, तो पास लाइए और पास आइए। तो अगर आप कोई हैबिट डाल लेते हैं, आप अगर 24 घंटे एक आपने एक आपने सोचा आप क्या करते हैं, 24 घंटे लोगों की एक आदत पड़ गई है कि सुबह से शाम तक मस्तिष्क को किसी न किसी प्रकार से बिजी रखा जाए। वो एक तरह का पलायनवाद है, एस्केपिज्म है। और आप इस पलायनवाद को लेकर कुछ भी कर सकते हैं। मैंने कहा ना कि आप जितनी चाहे पिक्चर देखिए, जितनी चाहे सिनेमा देखिए, चित्र बनाइए, देश विदेश में घूमिए, इधर घूमिए, कुछ भी कीजिए, आप इससे पलायन कर रहे हैं, ये जीवन से पलायन कर रहे हैं, मस्तिष्क की वास्तविक समस्याओं से पलायन कर रहे हैं। जो कोशिकाएं करोड़ों साल में बनी है, ब्रेन की जो कोशिकाएं करोड़ों साल में बनी है, वो बहुत गहरी हैं और बहुत डेप्थ हैं। और मैंने पहले कहा आपको कि जो मस्तिष्क है वो इस संसार की सबसे कॉम्प्लिकेटेड और सबसे अच्छी मशीन है, उससे कुछ भी किया जा सकता है, उससे कुछ भी, उसकी अलर्टनेस से कुछ भी प्राप्त किया जा सकता है, कुछ भी देखा जा सकता है, सारी चीज़ें की जा सकती हैं। तो ये आप एम्प्टी माइंड नहीं रह सकते क्या? स्पिरिचुअलिटी तभी प्रारंभ होती है जब माइंड की एम्प्टीनेस को आप स्वीकार कर लें, और माइंड को एम्प्टीनेस तभी आएगी जब आपका पास्ट हट जाएगा। आप पास्ट की चीज़ों को याद रखना चाहते हो। अगर मान लीजिए मुझे थूकना है, मैंने थूक दिया, ड्रॉप आउट कर दिया, थूक दिया। अगर मान लीजिए मुझे कुछ यहाँ से कचरा उठा के फेंकना है, मैंने फेंक दिया, कचरा उठा के ड्रॉप आउट कर दिया, फेंक दिया। ऐसे ही पास्ट की चीज़ें हम पास्ट के समय का, हम बीते हुए कल का, किसी ने हमको गाली दी, किसी ने हमसे बुरा बोला, हम असफल हुए, हम सफल हुए, ऐसा हुआ वैसा हुआ, हमें ये अनुभव हुआ वो अनुभव हुआ, ये हम जब तक ड्रॉप आउट नहीं करेंगे, जब तक हम इसको फेंकते नहीं जाएंगे। मान लीजिए मैंने कचरा फेंक दिया, मैं भूल गया, फेंक दिया मैंने, उसमें क्या रखा है, चला गया चला गया कचरा, उसको मुझे अपने दिमाग में रखने की क्या ज़रूरत है। तो एम्प्टीनेस तभी है, ऐसा नहीं कि आप एक जगह रोज़ इकट्ठा कर लो, आप डेली कचरा साफ करते जाओ। एम्प्टीनेस ऑफ माइंड होनी चाहिए, और वो एम्प्टीनेस ऑफ माइंड जब आएगी तब आप, और वो जब ही आएगी जब आप डेली रेगुलर बेसिस पे आपके मस्तिष्क की सफाई होती रहेगी, मस्तिष्क से वो सब चीज़ें निकलती रहेंगी। और उसके लिए एक प्रचंड ऊर्जा की ज़रूरत पड़ती है, जो उसको जैसे पानी बहता है तेज़ी से उसको निकाल के बाहर फेंक दे, वो वो ऊर्जा दीक्षा के माध्यम से हम लोग प्रदान करते हैं आपको कि उसको आप निकाल के बाहर फेंक दीजिए। कल क्या हुआ भूल जाइए, कल का क्या था ख़त्म कीजिए उसको। आज जो है प्रेजेंट है उसमें आपको रहना पड़ेगा। जो एम्प्टीनेस ऑफ माइंड होती है उसमें एक बात बता दूं, आपको बहुत बुरी लगे, आपको सुन के बड़ा अजीब लगेगा, हमने नॉलेज को सब कुछ मान लिया है, अर्थात ज्ञान को। मैं ज्ञान तो देता ही नहीं, मुझे ज्ञान और ज्ञान देने से knowledge, knowledge is a poison, ज्ञान जो है जहर है। और सब मस्तिष्क को ख़राब करने की जो सबसे ज़्यादा चीज़ है, मस्तिष्क जिस चीज़ से पॉइजन होता है वो नॉलेज से होता है। आप कितना नॉलेज रखना चाहते हो, जितना चाहे उतना नॉलेज रख लो, इस जगह के बारे में, उस जगह के बारे में, यहाँ के बारे में, वहाँ के बारे में। आप देखिए जो नॉलेज चाहते हो आप अपने माइंड में रिकॉर्ड कर लीजिए, उन्हीं उसी नॉलेज में से अनुभव निकलेगा, उसी नॉलेज में से विचार निकलेंगे, और वो विचार इतना कम ग्राउंड देंगे आपको कि उसमें आप खेल नहीं सकते खुल के, विकसित नहीं हो सकते खुल के। तो नॉलेज सिर्फ उतना ही होना चाहिए जितनी नॉलेज की ज़रूरत है, उसी नॉलेज को रखिए। एक छोटा सा नॉलेज अच्छा है कि हाँ मुझे उठना है सुबह, हाथ मुंह धोना है, ये करना है, वो करना है, ऐसा करना है। अब उस नॉलेज को मैंने पहली क्लास में क्या पढ़ा था, मैंने दसवीं क्लास में क्या पढ़ा था, मैंने बारहवीं क्लास में क्या पढ़ा था, क्या इस नॉलेज को रखने की क्या ज़रूरत है, इसको मत रखिए आप। It is a poison. ये आपके माइंड को संकुचित करता जाएगा और आपके माइंड की विराटता को घटाता जाएगा, आपको ये आगे नहीं बढ़ने देगा। मैं क्या करता हूँ, मैं आपको पंख प्रदान करता हूँ। पंख फ्रीडम है, पहले फ्रीडम आएगा, उसके बाद first the freedom will come, after that the meditation will come. पहले फ्रीडम आने से पहले Meditation कभी नहीं आता है। अगर आप जेल में हैं, जेल की दीवारों को कितना भी अच्छा रंग दीजिए, कितना भी अच्छा पोत दीजिए, जेल में टीवी लगा दीजिए, जेल में नाचने गाने की सुविधाएं दे दीजिए, खेलने की सुविधाएं दे दीजिए, जेल में बहुत सुविधाएं मिलती हैं, अच्छा खाना भी दे दीजिए, जेल में बहुत कुछ मिल जाता है, पर जेल एक जेल होती है।
वो उसको कितना सुंदर उसकी दीवारों को पेंट कर दो, कुछ भी रख दो, पर जेल को आप, जेल में आज़ादी नहीं होती है। जेल में आपको एक, एक, एक सर्टेन उसके हिसाब से चलना पड़ता है। और ऐसे ही साइकोलॉजिकल प्रिजन है, वो साइकोलॉजिकल प्रिजन कुछ कुछ भी हो, सारी बातें हों, पर उससे कोई मतलब नहीं, वो प्रिजन है, उससे कुछ होने जाने वाला नहीं है। और गुरु जब पंख देता है तो आपको जेल से निकालता है, आपके जेल के एक एक, मैंने कहा ना, खूंटे तोड़ देता है, खूंटे उड़ गए तो जेल के एक एक, जेल के एक एक दरवाजे तोड़ देता है, एक एक दरवाजे तोड़ के आपको आज़ाद कर देता है। तभी ट्रू Meditation आएगा। पहले फ्रीडम आएगा, उसके बाद में Meditation आएगा। और आपको फ्रीडम फ्रॉम थॉट्स भी चाहिए। ज़्यादा विचार करने वाले लोग कुछ नहीं कर, वो डल माइंड है। जो जितना डल माइंड होगा, जितना कमज़ोर मस्तिष्क होगा, उसमें विचार उतने ज़्यादा आते हैं। वो उतना ज़्यादा सोचता है, उतनी जल्दी कंक्लूजन पे पहुंचता है। मैंने आपको जो आज तक वीडियो दिए, उन वीडियो को देख के मेरी बातों सुन कभी किसी कंक्लूजन पे मत पहुंचना। कभी किसी इस चीज़ पे मैंने कई बार देखा कि आप कंक्लूसिव हो जाते हो, नहीं, कभी कभी किसी कंक्लूजन पे मत पहुंचो, कभी जजमेंटल मत हो, कभी उसको एम, किसी एम के रख, रख के बोला गया ऐसा भी नहीं। ये तो एक बहती हुई धारा है जिसमें ना कोई एम है, ना कोई कंक्लूजन है, ना कोई निर्णय है, ना ही कोई इसमें आपको किसी चीज़ के लिए बाध्य किया जा रहा है। ये एक बहती हुई एक फ्रीडम को बता रहा है। आपको पंख है, एक मच्छर भी को भी पंख दे दो, थोड़ी देर उड़ के उधर बैठ जाएगा। उसके बाद अगर आप एक गौरैया को पंख दे दोगे तो वो थोड़ा सा उड़ के वहाँ बैठ जाएगी, एक जगह से दूसरी, एक मकान से दूसरे। कबूतर को पंख दे दो थोड़ा बहुत उड़ के आ जाएगा। चील को पंख दे दो तो काफ़ी ऊपर उड़ लेगी आकाश में, काफ़ी देर तक आकाश में उड़ लेगी। हंस को पंख दे दो तो उसमें तो बहुत, उसके पंखों में तो बहुत ताकत है, वो एक कॉन्टिनेंट से दूसरे कॉन्टिनेंट तक उड़ के चला जाएगा। एक्चुअली जो उड़ के चला जाएगा। एक्चुअली हमने आज तक जिसको सो कॉल्ड साइंस कहा है वो साइंस नहीं, it is a photo copy and carbon copy of a living organism. जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है उसकी फोटो कॉपी और कार्बन कॉपी की गई है, उस मशीन को हमने नाम दे दिया है साइंस। आप मुझे बताइए कौन सा ऐसा जहाज है, एक हंस उड़ता है, इतना बड़ा, इतना सा पेट होता है हंस का, और वो एक बार में 2000-3000 किलोमीटर की उड़ान उड़ लेता है। इतने से पेट में कितना खाना आएगा हंस का, क्या खा लेगा वो? ऐसा कोई अमृत खा लेगा क्या? इतने से पेट में वो खाना खा लेगा और एक बार जब उड़ान बढ़ेगा तो 2000 किलोमीटर मिनिमम उड़ के जाएगा, हिमालय को भी क्रॉस कर जाएगा इतने से पेट में। आप बताइए कौन सी ऐसी मशीन बनाई है? ये बायोलॉजिकल मशीन है जो कि बनाई गई है और जो कि बायोलॉजिकल मशीन है। और आप ये बता दीजिए कि ये कौन सी मशीन है, कौन सा ऐसा हवाई जहाज़ है जो इतना सा पेट्रोल में, इतने से ईंधन में 2000 किलोमीटर उड़ के चला जाएगा। फाइटर प्लेन तो बहुत ही बहुत पीते हैं और इतनी आवाज़ करते हैं कि पूछने वाली बात नहीं। पर दैट बायोलॉजिकल मशीन जो है वो इसकी, उसको कॉपी करके ही बनाया जाता है। सारी चीज़ें जितनी भी आप देखते हो, जो मशीन है वो रफ, जिसे कहते हैं ना, बहुत ही डल कॉपी है। कॉपी भी जिसे कहें एक भद्दे तरीके से कार्बन कॉपी की गई है, जिसको हम साइंस कह देते हैं, जिसको हम विज्ञान। किसी भी मॉलिक्यूल को ले लीजिए, किसी भी चीज़ को ले लीजिए, वो सृष्टि में एग्जिस्ट कर रहा है, उसको लेबोरेटरी में उसको सिर्फ कार्बन कॉपी कर दी गई है और उसको बोल दिया हमने साइंस बना ली, विज्ञान कर लिया, ये कर लिया, वो कर लिया, ऐसा कर लिया, वैसा कर लिया। एक आप जानवर को देखिए, चीता कितना तेज दौड़ता है, दौड़ेगा तो दौड़ता चला जाएगा, सौ किलोमीटर की स्पीड से दौड़ता है चीता, और खाता कितना कम है। अब ये आप सौ किलोमीटर दौड़ने वाली गाड़ी ले आओ, आपको उसके लिए सड़क बनानी पड़ेगी। चीता तो सौ किलोमीटर कहीं भी दौड़ जाएगा, पहाड़ के ऊपर भी चढ़ जाएगा, ये जो हाइट पे आप बैठे हैं इस पर भी, इस पर भी कूद कूद के चढ़ जाएगा, पर आपकी कार चढ़ पाएगी क्या? नहीं चढ़ पाएगी। तो रफ और एक भद्दी फोटोकॉपी की गई है जिसको हमने नाम दे दिया है साइंस। ये आप इसके बारे में सोच के देखिएगा, जब आप मेडिटेटिव माइंड होंगे तो आपको ट्रुथ समझ में आएगा। साइंस का Meditation का मतलब है, मतलब है एज it is, जो है सो है की स्थिति में सोचना। और इस जो है सो है की स्थिति में सोचने के लिए हमको सबसे बड़ी एक चीज़ को हटाना पड़ेगा जो हमारी लाइफ में होती, जो हम सब चीज़ों में गड़बड़ कर रहे हैं, सारी जगह गड़बड़ कर रहे हैं कि हम उसमें फैंटेसी जोड़ देते हैं। फैंटेसी के लिए Meditation नहीं किया जाता। अगर आपके माइंड को फैंटेसी चाहिए तो फिर एक अलग बात है, फिर तो आपको अलग बात है। आप, मैं आपको एक छोटा सा उदाहरण देता हूँ। जब मेरी तबीयत ख़राब थी बीच में, तो मेरा एक शिष्य था दुकानी, क्या नाम है उसका, पूरा नाम क्या है?
दुबानी मुकेश दुबानी।
मुकेश दुगानी, यस, मेरा अच्छा शिष्य। तो मैंने मुकेश दुगानी को, उसने कहा कि आ, मैंने कहा यार मुझे एक रात में रुकता था बेचारा मेरे साथ, तो आ, गुरु के साथ और मेरे साथ रुकने के लिए लोग सोचते हैं गुरु जी के साथ रात में रुकना पड़ता होगा तो बहुत मज़ा आएगा, गुरु जी के साथ रहना, चलना फिरना अच्छा रहेगा। वो उनकी फैंटेसी है, वो कुछ भी उसका परसेप्शंस बना सकते हैं कि हाँ गुरु जी के साथ रहने में इतना मज़ा आएगा। आप यकीन नहीं मानोगे, मैं उसको रात को तीन बजे बोलता था उठ, रात को दो बजे बोलता था उठ, रात को दो बजे उठाता था। वो मुकेश थोड़ा पाँव में दर्द है, पाँव दबाओ, क्योंकि उस समय सर्जरी हुई थी तो पाँव में तकलीफ थी। मैंने कहा दो बजे पाँव दबाओ बेटा, एक काम करो, आ, क्या कहते हैं, चाय बना लाओ। आ, रात को ढाई बजे बोलता चाय बना के ले आओ। माता जी को मैं डिस्टर्ब नहीं करता, तो वो मेरे साथ रह गया बेचारा, वो मेरी सेवा भी कर देता था। रात को दो बजे उठ के चाय बना लाता था मेरे लिए। फिर मैं उससे कहता था बेटा मैं योग करूँगा, मेरी सर्जरी हुई पर तुझे मुझे देखना पड़ेगा, मैं गिर ना जाऊँ कहीं, मेरी बैलेंसिंग ना टूटे। तो वो पसीने पसीने हो जाता था वो आदमी। तो उसके एक दिन उसके भतीजे ने उससे पूछा कि यार तू तो गुरुजी के साथ रहता है, बड़े मज़े कर रहा होगा, मुझे भी गुरुजी के साथ रहना है, क्योंकि उसके उसमें फैंटेसी थी कि हाँ गुरुजी के साथ रहने में। तो उसने उससे बोला, मुकेश ने, मुकेश दुगानी ने उससे बोला, अरे वो गुरुजी के साथ रहना कमांडो ट्रेनिंग के समान है, तू जब अपने घर में रह रहा है ना तो बहुत अच्छे से रह रहा है, मैं गुरुजी के साथ रहता हूँ, ये फैंटेसी छोड़ दे, वो गुरु हैं, अगर वो कभी गुस्से में बोल देते हैं तो कमरे की ट्यूबलाइट फ्यूज़ हो जाती है, अगर मैं कभी कमरे में बैठा हूँ ऐसा कर दूँ तो ट्यूबलाइट फ्यूज़ हो जाती है। और जो Meditation हम लोग ज़्यादा करते हैं तो Meditation करने वालों के साथ क्या होता है, हमारी बॉडी में इरिडियम बनने लगता है। इरिडियम एक सब्सटेंस होता है। इरिडियम को बड़े बड़े उद्योगपति जो नंबर वन इंडिया के नंबर वन उद्योगपति होते हैं, वो इरिडियम को 10 करोड़ 20 करोड़ 50 करोड़ में में भी खरीदने को तैयार होते हैं। इरिडियम कई बार झारखंड साइड मिलता है और उड़ीसा में भी कुछ सिक्कों में इरिडियम होता है। पहले कॉपर के साथ इरिडियम निकलता था तो सिक्के में तो, तो वो क्या होता है, इरिडियम को आप कहीं भी रख दो तो मशीन बंद हो जाती है, वो चावल को पुलिंग कर ले, चावल को खींच लेता है, तो उसको कपड़े वपड़े में या टायर के अंदर लपेट के रखा जाता है। तो जब मैं, मेरे पास कोई, मैं जब मैं कमरे में रहता हूँ तो अचानक ट्यूबलाइटें फ्यूज़ हो जाती है। आपने कभी कभी देखा होगा जैसे शिविर होते हैं और जैसे पर टॉप लेवल के द ग्राउंड पे मैं पहुँचा, फटाक से कमरे पूरी बिजली गोल हो जाती है, लाइट पूरी गोल हो जाती है, कभी टीवी बंद हो जाते हैं, टीवी गड़बड़ा जाते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो वो एक सब्सटेंस होता है इरीडियम, इरीडियम जो नेचुरली बॉडी में, लोगों की बॉडी में फॉर्म होता है। आपकी बॉडी में सोना भी बनने लगता है। जब गुरुजी पहली बार भोपाल आए थे तो उन्होंने मुझे दीक्षा दी थी, स्वर्णाकर्षण भैरव दीक्षा दी थी, और मैं योग कर रहा था। आपको यकीन नहीं होगा, योग नीचे हाफ पैंट पहन के योग कर रहा था, मेरी नाभि से पूरे अचानक छोटा पूरा पूरा कमरा ऐसा गोल्ड सुनहरे सुनहरे पार्टिकल से भर गया और मैं देख रहा हूँ मेरी नाभि में से पार्टिकल्स निकलते जा रहे हैं और पूरे कमरे में फैलते जा रहे हैं। वो मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस था। मैं बड़ा घबरा गया, मैंने कहा ये क्या चक्कर है, ये गोल्ड गोल्ड कहाँ से निकल रहा है मेरी बॉडी में से और चारों तरफ फैल रहा है, व्हाट इज़ गोइंग ऑन. फिर बाद में समझ में आया कि गुरुजी ने स्वर्णाकर्षण भैरव दीक्षा दी थी, इससे भी होता है। कई बार आप ऑरा में देखें, कई बार मैं अगर किसी के कमरे में जाता हूँ तो कहते हैं गुरुजी आप कमरे आए तो बिल्कुल गोल्ड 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 पार्टी कमरे में चमकने लगे, या सिल्वर पार्टी। कभी कभी मैं योग करता हूँ और जोर के छींक दूँ या जोर के खांस दूँ तो मेरे आप देखेंगे सिल्वर पूरे कमरे में 10 मिनट तक सिल्वर पार्टिकल्स घूमने लगते हैं, छोटे छोटे पूरा कमरा तो सिल्वर पार्टिकल से भर जाता है। तो ये Meditation की स्टेजेस होती हैं। तो बॉडी से इरीडियम भी निकलता है और ये एक फैंटेसी के बारे में जिसको मैंने बताया, अगर आपका माइंड फैंसीफुल है, फैंटेसी से भरा हुआ है, अगर आप सोचते हैं तो आपकी, आपकी मर्जी है। वो माइंड मेडिटेटिव माइंड्स नहीं है, वो कुछ और माइंड है, वो तो फिर अलग ही बात है। पर हम अपने माइंड को धोखा दे रहे हैं। सबसे बड़ी बात है कि जब आप प्योर मेडिटेटिव हो जाएंगे तो आप अपने माइंड को रीड करेंगे, आपको किसी और के माइंड को रीड करने की जरूरत नहीं कि क्या आप कैसे धोखा देते हैं, आप कैसे अपने माइंड को डिसेप्ट करते हैं, आप कैसे झूठ बोलते हैं। आपको भी एक बात बताता हूँ, मैं नया नया था, गुरुजी के पास गया, गुरुजी कमरे में बैठा हुआ था और बहुत सारे शिष्य आ रहे थे, बड़ी वहाँ पे बड़ा महिमा थे। आइए ऊपर आपको एक नागफणी का पेड़ और दिखाता हूँ। अभी आप देखिए, ऊपर देखिए, मैं आपको एक ऐसी अनजानी जगह लाया हूँ जो आपको अभी नहीं दिखाई है, पर यहाँ मैं बहुत दिनों से काम कर रहा हूँ और इसको पूरा घना कर दिया है मैंने। और ये देखो आप, इसको द ग्राउंड दिया गया है, इसको यहाँ पे भूमि प्रदान की गई है। और मुश्किल से 2-3 वर्ष पहले ही इसको मैंने यहाँ पे नागफनी को ला के लगाया था और आज देखो आप कितना बड़ा पेड़ हो गया, कितना ब्यूटीफुल, पूरा दिखाओ इसको। ये है ट्रू Meditation कि ये इसको जगह मिली, इसको भूमि मिली, इसको द ग्राउंड मिला, तो ये मेडिटेट कर गया और ब्लॉसम हो गया पूरा। अब आप ये देखिए, चट्टान के पास छोड़ा गया था लाके इसको, ऐसे हम हर साल छोड़ते रहते हैं और ये पूरा का पूरा विकसित हो गया, पूरा का पूरा बड़ा हो गया और इसको द ग्राउंड दिया गया, द ब्लेसिंग्स दी गई कि आप यहाँ पे बढ़िए, यहाँ पे आगे बढ़िए, तो ये यहाँ पे आगे बढ़ गया। बात है, इसको किसी माली ने नहीं लगाया है, इसको किसी ये, ये किसी उद्यान में लगा नहीं है, किसी के घर में लगा हुआ पेड़ नहीं है, किसी गार्डन में लगा हुआ पेड़ नहीं है, ये किसी नर्सरी में लगा हुआ पेड़ नहीं है, ये खड़ा हुआ है, चट्टानों के बीच में पारिजात खड़ा हुआ है। इसकी जड़ में हनुमान जी का वास है और इसे कहते हैं ट्रू पारिजात। ये देखो कितना खूबसूरत पारिजात है जो मैं आपको दिखाना चाह रहा था। और ये इसके फूल देखो आप, चल मैं पकड़ा हूँ इसको, ये फूल देखो आप, ऐसे ही फूल वहां पे ले चल, वहां देखा कितने सारे खिले हुए हैं। ये इसके फूल देखो आप, फूल कहीं भी खिल सकते हैं। ये कर गया Meditation, इसमें फ्लावरिंग हो गई, ये ब्लॉसम कर गया, ये हो गया मेडिटेटिव। चलो इधर दिखाओ, इसमें आप देखो कितना ब्लॉसम कर गया, कितना ज़्यादा इस गुफा में बैठ के मनुष्य हो चाहे नहीं हो, पर ये पेड़ ब्लॉसम कर गया। ये भी पारिजात है, वो देखो आ गए फूल उसमें। मैजिक। उधर दिखाओ पहाड़, यहाँ कितना प्लांटेशन हुआ है देखिए। चिड़ियों की आवाज़ सुनिए आप। इधर आओ, इधर से दिखाओ इसको, ये देखो आप, इसकी खुशबू देखो आप, ऐसे दिखाओ पूरा, बाहर से पेड़ आना चाहिए पूरा। आ गया? अब ऐसे लो। तो गुरुजी के पास सब लोग बैठे थे कमरे में, तो सब लोग आने लगे। तो वहाँ झूठ बोलने वालों की कमी नहीं थी, स्पिरिचुअलिटी में बहुत झूठ बोला जाता है। तो कोई कहने लगा कि मेरे को दुर्गा जी दिखी, ऐसा हुआ, ऐसा अनुभव हुआ, ये हुआ, वो हुआ, सब गुरुजी के सामने बता रहे थे। गुरुजी अपनी रिवॉल्विंग चेयर बैठ के मुस्कुरा रहे थे, सुन रहे थे। और मैं, मुझे लगा ऐसा कि आ, शायद मैं कुछ नहीं बता रहा हूँ, देखना मतलब मैं सबसे मूर्ख हूँ, एक जिसे कहते हैं प्रतिस्पर्धा। तो मैं भी भोला था, तो सीधा था उस समय। तो मैंने बोला गुरुजी मैंने भी शिव जी के दर्शन किए। तो गुरुजी मुस्कुरा दिए। और पर गुरुजी समझ गए कि मैंने भी आधे अधूरे मन से बोला था, झूठ ही बोला था कि मेरे शिव जी के दर्शन किए। मैंने कब शिव जी के दर्शन किए रात में अंधेरे मैंने कुछ नहीं किया, क्योंकि सब लोग बोल रहे थे तो मैंने भी बोल दिया। गुरुजी भी हंस दिए, मैं भी हंस दिया। बाद में मुझे समझ में आया कि ये, ये पूरी प्रक्रिया गुरु दिखा रहा था कि देखो आपका माइंड कैसे रिएक्ट करता है, आपका माइंड कैसे सोचता है, आपका माइंड कैसे अपने आप से ही झूठ बोलता है। आपको मालूम है आपका माइंड झूठ बोल रहा है, आपका माइंड डिसेप्ट कर रहा है आपको, आपको मालूम है कि आपका माइंड एस्केप कर रहा है। तो जब आप अपने आप जब अंतर्मन में उतरेंगे तो आप अपने मस्तिष्क की एक एक गतिविधियों को देखेंगे, और उस गतिविधियों को इसलिए देखेंगे कि आपका माइंड क्या कह रहा है, आपका माइंड किस चीज़ के लिए चिल्ला रहा है, आपका माइंड क्या मांग क्या रहा है, आपके माइंड की डिमांड क्या है। ये बहुत गूढ़ बात है। एक बार जे कृष्णमूर्ति द मास्टर के पास एक व्यक्ति आया, वो व्यक्ति ब्रह्मचर्य के को लेकर ही पागल हो गया था। ये मैंने कहा ना कि स्पिरिचुअलिटी में साइको लोगों की कमी नहीं है।
और साइको साइको लोगों के लिए स्पिरिचुअलिटी कभी भी नहीं है, ये हेल्दी माइंड का विषय है। It requires, मैंने अपने प्रवचन के शुरू में कहा कि बहुत ही हेल्दी माइंड चाहिए होता है, तो वो ब्रह्मचर्य को लेके बड़ा पागल था। उसने कहा कि मैं ब्रह्मचर्य लेना चाहता हूँ, तो मास्टर ने कहा भाई क्यों लेना चाहते हो, कोई बात नहीं, नहीं मैं लेना चाहता हूँ। उन्होंने कहा ठीक है आप ले लीजिए, तो ले लिया उसने ब्रह्मचर्य। फिर दो चार साल बाद लौट के आया द मास्टर के पास, उसने बोला मुझे ब्रह्मचर्य मुझसे सहन नहीं हो रहा है, मेरे अंदर इच्छा, काम की इच्छा होती है, मैं क्या करूँ? तो उन्होंने बोला कि जब आपके अंदर माइंड के अंदर काम की इच्छा हो रही है, आप इसको कंप्रेस करके इसको रोक रहे हैं, तो आप इसको मत कीजिए, ये गलत है, this is wrong, this is evil. वो नहीं माना, वो गुरु की भी कहाँ सुनते हैं लोग बाग। उसने जाके अपने प्राइवेट पोर्शन को कटवा दिया, ऑपरेशन करके कटवा दिया, प्राइवेट पार्ट को कटवा दिया। फिर कृष्णामूर्ति जी के पास आया तो बोले लगा मैंने जब मैंने तो ब्रह्मचर्य लेने की इतनी जिद अड़ गई कि मैंने अपने प्राइवेट पार्ट को ही कटवा दिया। उसके अंदर और एक समस्या खड़ी हो गई, उसके, उसकी आवाज़ औरतों के समान हो गई, उसके वक्ष स्थल बढ़ने लगे, उसका चाल चलन, उसके बोलने का तरीका, उसके शरीर की बनावट स्त्रियों के समान होने लगी, वो स्त्रियों के, स्त्री के रूप में प्रकट होने लगा, उसमें स्त्रियों, स्त्रियों लक्षण आने लगे। तो फिर उस द मास्टर के पास गया, आप क्या करो? उन्होंने कहा I don't know, तुम्हें जो करना है करो, तुमने मेरी पहले भी नहीं सुनी, अभी भी नहीं सुनी और आगे भी नहीं सुनी, तो अब मैं क्या कर सकता हूँ? तो यही एक बात है कि आप ये बताइए ये क्या स्पिरिचुअलिटी है, ये क्या लाइफ है, दिस इज़ व्हाट लाइफ. हम इसी तरह से क्रेजी हुए जाते हैं। कितने पुराने पुराने चेहरों को हम देख रहे हैं आज भी, साठ साल से, पचास साल से, पचपन साल से, कब तक इन चेहरों को देखते रहोगे, कब तक इनसे जुड़े रहोगे? जब आप मेडिटेटिव होंगे तो ये सारे चेहरे, ये कुछ नहीं, जितने सिंबल्स हैं, जितने चेहरे हैं, ये सारे चेहरे आपके मस्तिष्क से निकाल दिए, निकल जाएं। और मेरे मस्तिष्क में कोई चेहरा नहीं रहता, कोई रखता भी नहीं और किसी को देखना भी नहीं चाहता। और सबसे बड़ी बात है कि आप, आपको ये समझ में आ जाता है कि अब आपका मस्तिष्क क्या कह रहा है। अब आपका, आप अपने मस्तिष्क को ट्रेनिंग मत दीजिए। Meditation कोई ट्रेनिंग नहीं कि आप उसको ट्रेंड कर दें या कंट्रोल के द्वारा आप, या सप्रेशन के द्वारा, या बाय हुक और बाय क्रुक या डंडे के माध्यम से आप मन, अपने मन, अपने मस्तिष्क को टेम कर रहे हैं। और रिपीटेटिव Meditation ना ही मैकेनिकल प्रोसेस है कि वो रोज़ मशीन के समान काम करता है, वो एक बियॉन्ड मैकेनिक, मैकेनिकल प्रोसेस है और वो कभी भी आ सकता है, कहीं भी आ सकता है, किसी भी स्थिति में आ सकता है। और जब वो आता है तो वो एक अपनी नई चीज़ लेकर आता है, जो दूसरी बार हुआ वो इस बार रिपीट नहीं होगा। आपने एक मोमबत्ती ली, मोमबत्ती को आप बुझा दीजिए, फिर रख लीजिए, और जब मोमबत्ती को फिर से जलाएंगे तो जो उसकी फ्लेम होगी दूसरी फ्लेम से एक न्यू फ्लेम होगी, उस फ्लेम का इस फ्लेम से कोई कनेक्शन नहीं होगा। उस समय भी वो फ्लेम ऐसी जगमगा रही थी, इस समय भी जगमगा रही, but this is the new flame, उसका पुराने से यहाँ कोई लेना देना नहीं होगा, एक अलग टाइप की फ्लेम होगी। तो उसे ही Meditation कहते हैं। आज मैं यहाँ पर हूँ, कोई ज़रूरी नहीं कि मैंने आपसे पहले कहा मैं Nikhildham में बैठा रहा हूँ, यहाँ बैठा रहा हूँ। हाँ, मैं यहाँ आसपास के एरिए में आता रहता हूँ, घूमता रहता हूँ, पेड़ पौधे दिखाता रहता हूँ। और जब आप मुस्कुरा देंगे, जब आपको मेरे वीडियो में कोई बात अच्छी लगेगी, जब आप हाँ वाव कह उठेंगे, आपने बहुत अच्छा कहा, मेरे को ये बात समझ में आ गई, जब आप अपने मस्तिष्क को खुद देखना शुरू कर देंगे, जब अच्छा लगेगा, और आपकी मुस्कुराहट और आपका एक जेंटलमैन जिसे कहना चाहिए सहमति और ही मेरी दक्षिणा होगी, बाकी मुझे दक्षिणा की बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है और दक्षिणा के पीछे मैं भागता नहीं, कोई प्लानिंग नहीं करता। पर हाँ, आपकी मुस्कुराहट, आपकी हंसी, आपका नृत्य, आपका आनंद, आपको इस वीडियो को देख के Meditation लग जाना, ध्यानस्थ हो जाना, सब चीज़ों से परे हो जाना, आपकी खूंटियों का उखड़ जाना, आपकी जेल के बंधनों से टूट जाना, आपको पंखों को प्रदान कर देना, यही Hansah Soham है। हम कहते हैं ना Hansah Soham, हंसम एक मंत्र है, एक सोहम है। तो इस मंत्र में इतनी शक्ति होती है इसको कि आपको ऐसे पंख देता हूँ कि आप अपने ग्राउंड में जहाँ तक चाहे वहाँ तक विचरिए, इस इन पंखों के द्वारा जहाँ तक चाहिए वहाँ तक घूमिए, जहाँ तक चाहिए वहाँ तक जा सकते हैं, क्योंकि आपको पंख प्रदान कर दिए गए। पंख कोई गुरु प्रदान नहीं करता है, पंख शिष्य को प्रदान कर देना ही गुरु का कर्तव्य है, जो दीक्षा के माध्यम से अन्य माध्यमों से प्रदान करता रहता है और हंसता मुस्कुराता और खिलखिलाता हुआ रहता है। अगर गुरु हंसता मुस्कुराता खिलखिलाता हुआ नहीं है तो शिष्य क्या हंसता मुस्कुराता और खिलखिलाता हुआ होगा? वो कभी नहीं हो सकता। तो जो चीज़ गुरु में परिलक्षित होगी, जो चीज़ गुरु में निकलेगी, अगर गुरु ने डीपनेस देख ली, गुरु की आंखों में गहराई है, तो एक दिन शिष्य की आंखों में गहराई तो अपने आप आ ही जाएगी। वो कोई कहने की बात नहीं है। आपको आशीर्वाद है। The observer and the observed. मैं हिमालय में जाता ही रहता हूँ, बचपन से ही जा रहा हूँ, और जब मैं चायल में जाता हूँ, चैल जाता था हर बार, तो वहाँ सामने मेरे घर के सामने बहुत सारे इसके पेड़ लगे, देवदार के पेड़ लगे हुए हैं, और कम से कम हज़ारों पेड़ लगे लाइन से। तो जब मैं उनको देखता था तो मुझे एक दिखने लगते थे पूरे पेड़, और मैं उनको देखते देखते ऐसा पता ही नहीं चलता था उन पेड़ों और मुझ में अंतर है। तो मैंने कहा द ऑब्जर्वर एंड ऑब्जर्व बिल्कुल समाप्त हो जाएंगे जिस समय, उस समय आपको ये मान के चलिए कि आप एज इट इज़ किसी चीज़ को देख सकते हैं। और स्पिरिचुअलिटी का मतलब यही है कि जो है सो है, जिस रूप में है उस रूप में देख सकना ही आप मान के चलिए कि ट्रू Meditation है। जैसा है जिस रूप में है उस रूप में आप नहीं देख पाते। आप अगर आप मुझे देखेंगे, बोले गुरुजी से मिलना है, तो आपके मन में गुरुजी को लेके एक बात आ जाएगी, हाँ गुरुजी होते हैं, ऐसी दाढ़ी बड़ी होती है, ऐसे होते हैं, वैसे होते हैं, ये होता है, वो होता है, सिद्धियाँ होती हैं। एक आपके मन में आपकी मेमोरी में बहुत ज़्यादा कुछ चीज़ें रिकॉर्ड है, उसके हिसाब से एक परसेप्शन बनाने, गुरु को ऐसा होना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए, और उस परसेप्शन के माध्यम से आप गुरु को देखना शुरू कर देते हैं। जैसे आप गूगल में बटन दबाएंगे गुरु, तो आपको दुनिया भर के गुरुओं के फोटो आ जाएंगे। तो वैसे आपका भी माइंड गूगल से भी ज़्यादा बड़ा माइंड है आपका, जिसमें कि गुरु के नाम से या किसी भी नाम से एक चीज़ें भरी होती है, उस चीज़ों को आप देखते हैं, उसमें ज़्यादा से ज़्यादा फैंसीफुल और फैंटेसी होती है। जो फैंटेसी, फैंसीफुल और फैंटेसी को हटा देना पड़ेगा और एज इट इज़ देखना पड़ेगा, जैसा है वैसा ही देखना, उसमें ना कुछ जोड़ना, ना घटाना, ना कम करना ज़्यादा। तो द ऑब्जर्वर एंड ऑब्जर्व जब एक हो जाते हैं तो वो चीज़ मेमोरी में रिकॉर्ड नहीं होती, वो फ्लो करके निकल जाती है। आप इन वीडियो को देख लीजिए, ये वीडियो आपके माइंड से फ्लो होकर निकल जाएंगे, आप इसको मेमोराइज नहीं कर पाएंगे, आप इसको माइंड में रख भी नहीं पाएंगे, आप इसके बारे में कुछ सोच भी नहीं पाएंगे। आप देखेंगे समय कब खत्म हो गया आपको पता नहीं चलेगा। The the observer and observe के बीच में एक ही चीज़ है, वो है टाइम।
समय, काल। जब वो काल ख़त्म हो जाता है तो आपको काल का भान ही नहीं रहेगा। जब आपको काल का भान नहीं रहेगा तो आप आराम से ये उस चीज़ के प्रति अंगीकार हो जाएंगे, उसका आपके साथ एक रूपता हो जाएगी। मैंने कहा ना कि मैंने इसको कहा कि देखो समुद्र यहाँ पर आ गया, the extension of extension of sea is here, मतलब समुद्र और बादल कुछ नहीं, वो समुद्र बादल, वो बादल, वो जो बादल हैं वर्षा के, वो समुद्रों में से उठकर यहाँ तक भोपाल तक आए हैं और अच्छी बारिश करा रहे हैं। यहाँ पर भी पानी गिरा रहे हैं, समुद्र के अंदर भी पानी है, यहाँ भी पानी गिर रहा है, बादलों में भी पानी है, और ये बादल समुद्र से आए हैं। तो ये समुद्र का द ग्राउंड बढ़ गया है। आप एक तो ग्राउंड है जहाँ पे पानी इकट्ठा है, पर समुद्र समुद्र ने एक अलग से डायमेंशन, एक अलग से ग्राउंड क्रिएट कर लिया, द ग्राउंड क्रिएट कर लिया कि वो उड़कर, वो चलकर एक्सटेंशन ऑफ होकर यहाँ तक आ गया है। हम नहीं ला सकते, this is free of cost. मैंने कहा ना कि ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसमें मुझे कोई पैसा खर्च नहीं करना पड़ा, कोई मशीन नहीं बनानी पड़ी हमको, या कुछ भी नहीं करना पड़ा, पर वो आ गए क्योंकि the observer and observe are the same thing, एक ही चीज़ हो गए। उसमें कहीं पे ऑब्जर्वर अलग नहीं था और ऑब्जर्व अलग चीज़ नहीं थी। इसका मैं आपको एक बहुत छोटा उदाहरण ये देता हूँ कि अगर कमज़ोर से कमज़ोर आदमी भी हो, अगर उसको कोई मारने दौड़ता है या कोई जंगली जानवर, मान लीजिए मैं यहाँ पे बैठा हूँ, अगर कोई मान लीजिए उदाहरण के लिए कोई जंगली जानवर यहाँ बहुत घूमते आ जाए तो मैं एकदम तेज़ी से दौड़ के नीचे भाग जाऊँगा। ये भी नहीं सोचूंगा कि गिरूंगा, हाथ पांव टूटेंगे या क्या होगा क्या नहीं होगा, मैं दौड़ता हुआ भाग जाऊँगा। ये ये कैमरा फेंक कर भाग जाएगा मुकेश, ये भी छोड़ के भाग जाएगा। क्यों? क्योंकि उस समय एकदम से एनर्जी भ्रष्ट होगी इसके अंदर और मेरे अंदर, और हम फर्स्ट प्रायोरिटी बचेगी अपनी जान बचाना, और हम भाग खड़े होंगे। ऐसा ही होता है कि हमने देखिए कि जो वर्ल्ड वार प्रथम और वर्ल्ड वार टू, जो दो विश्व युद्ध हुए हैं, इन दोनों विश्व युद्धों में ही सारी चीज़ों का निर्माण, सारी चीज़ों का आविष्कार हुआ है। आप टेलीफोन का आविष्कार ले लीजिए, आप मोबाइल का आविष्कार ले लीजिए, ये कुछ हद तक आप वायरलेस का आविष्कार ले लीजिए, आप गाड़ी का, आप पेट्रोल की गाड़ियों का आविष्कार लीजिए, तोप का, टैंक का, आप किसी भी चीज़ का, आप रॉकेट का ले लीजिए, बल्ब का ले लीजिए, या जिस भी चीज़ के बारे में चक्की का ले लीजिए, ट्रक का, ट्रैक्टर का ले लीजिए, इन सब का जितनी जाए घड़ियों का ले लीजिए, लेटेस्ट घड़ियों का, ऑटोमेटिक घड़ियों का ले लीजिए, किसी भी चीज़ के बारे में आप सोच के देखिए, इनका जो मेन आविष्कार है, या, या परमाणु बम का ही ले लीजिए, एटॉम बम का निर्माण कब हुआ है? वर्ल्ड वार वन और वर्ल्ड वार टू के पीरियड में ही ये बने हैं। क्यों? क्योंकि जब वॉर होता है, इट इज़ एन इमरजेंसी, एक इमरजेंसी सिचुएशन क्रिएट होती है और उस इमरजेंसी सिचुएशन में लाखों करोड़ों इस विश्व के मस्तिष्क एक साथ जुट जाते हैं और वो ऑब्जर्वर और ऑब्जर्व में डिफरेंस खत्म हो जाता है। जो चीज़ की ज़रूरत होती है उसका वो आविष्कार कर देते हैं, इमीडिएटली तुरंत उसका आविष्कार कर देते हैं कि हाँ हमने इसका आविष्कार कर दिया, ये ये चीज़ें हमने बना दी। उनमें बाद में लेटर ऑन कंप्यूटर्स है, और world war two, two one और टू में उनका कंप्यूटर का जो बेसिक आविष्कार था वो हो चुका था। उसके बाद इनका मॉडिफिकेशन होता है। जो शांति काल होता है, शांति काल में मॉडिफिकेशन होता है, न्यू इन्वेंशन नहीं होते। तो इमरजेंसी काल में ये होता है और यही बात ये आपके साथ भी आती है। उस समय ऑब्जर्वर और ऑब्जर्व का डिफरेंस खत्म हो जाता है। अभी तीन महीने चार महीने के लिए आपने देखा था कि वर्ल्ड में क्राइसिस आया, एक हेल्थ क्राइसिस आया, तो आप मान लीजिए लाखों वर्ल्ड की जो माइंड थे वो सब मेडिसिन बनाने में लग गए। We have to invent a medicine, किसी भी तरह से हमको मेडिसिन बनानी है। और आज मेडिसिन, जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो मेडिसिन मार्केट में लॉन्च हो रही हैं। और आप ये सोच के देख लियो, बेसिक मेडिसिन तो बन गई हैं, पर हाँ उनमें मॉडिफिकेशन समय के साथ उनको थोड़ा सा डेवलप करना या सारी चीज़ें जो होंगी वो लेटर ऑन दो चार छः आठ महीने या साल दो साल बाद हो जाएंगी। पर हाँ, यहाँ पे ह्यूमैनिटी ने इस बीमारी को, हम ये कह सकते हैं कि इस सो कॉल्ड डिसीज़ को कॉन्कर कर लिया, उसने मेडिसिन बना ली। अब उस मेडिसिन को लॉन्गर पीरियड में धीरे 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 करके आ जाएगी। चेचक के टीके ले लीजिए, आप मेडिसिन्स ले लीजिए, आप जित पैरासीटामोल ले लीजिए, आप पेंसिलिन ले लीजिए, वर्ल्ड वार वन और टू के बीच में ही बने। पेंसिलिन जो सबसे वर्ल्ड, अगर पेंसिलिन नहीं होती तो वर्ल्ड वार टू में दस करोड़ लोग और मर जाते। आज पेंसिलिन को हम लोग जो भी बोलते हैं, पर दस करोड़ लोगों की जान वर्ल्ड वार टू में पेंसिलिन ने बचाई है। तो पेंसिलिन का निर्माण वर्ल्ड वार, क्योंकि इतना युद्ध हो रहा था, इतने लोग घायल हो रहे थे, चोटें लग रही थी, सारी चीज़ें हो रही थी, उस समय इनका आविष्कार हो गया, उस समय इनकी चीज़ें हो गई। बाद में शांति काल में तो इनके साथ सारी चीज़ें होती रहती हैं। अब मैं आप, आपसे एक बात करता हूँ, क्या आपने अपनी हैबिट्स को देखा है? मैं आपको एक छोटी सी बात बताता हूँ, व्हाट इज़ स्पिरिचुअल माइंड. मैं शराब नहीं पीता, मैं नॉनवेज नहीं खाता, शराब नहीं पीता, नॉनवेज नहीं खाता, क्योंकि मुझे पसंद नहीं है। मेरी बॉडी उसको रिपेल करती है, मेरी बॉडी उसको, उसको लेगी नहीं, मेरी बॉडी को उसमें कोई रुचि नहीं है। इसलिए नहीं कि किसी वेद में या पुराण में या किसी होली ग्रंथ में लिखा है कि आप मदिरा मत पीजिए, आप नॉन वेज मत खाइए, या किसी बहुत दिव्य व्यक्ति ने कहा है कि आप मदिरा मत पीजिए, नॉन वेज मत खाइए लिखा है, या किसी साइंस वाले ने लिखा है कि आप मदिरा मत पीजिए, नॉन वेज खाइए, वो उनका विषय है, वो कुछ भी लिख सकते हैं। या किसी फैमिली का कोई टैबू है कि मैं वैष्णव परिवार में पैदा हुआ, मैं वैष्णव तो हूँ, परिवार में तो पैदा नहीं हुआ, कि आप नॉन वेज मत खाइए या ड्रिंक, आप ड्रिंक मत लीजिए। पर ये मेरा बाई चाइल्डहुड, जब मैंने इस, इस शरीर को ग्रहण किया होगा, जब इस शरीर को किसी और शरीर को छोड़ा होगा, तो उस समय अपने शरीर से कमिटमेंट कर दिए, कुछ फ्यू कमिटमेंट आदमी कर देता है कि हाँ मैं जब नेक्स्ट जन्म में आऊँगा तो ये चीज़ों को मैं यूज़ नहीं करूँगा। जो जीनियस है, जो मेडिटेटिव माइंड होते हैं, वो नेक्स्ट जन, आने वाली जनरेशन के लिए उसको सीडिंग कर लेते हैं अपने अंदर, ये चीज़ें I am not going to use it, तो मैं उसको नहीं लेता। पर आपको ये बात भी बता दूं कि मैं कभी शराब पीने वाले या नॉनवेज खाने वालों को अछूत भी नहीं मानता। क्या मैं शराब पीने वालों से बात नहीं करता? क्या मैं नॉनवेज खाने पीने वालों से बात नहीं करता? क्या मैं नॉनवेज शराब पीने वालों को दीक्षा नहीं देता? मैं दे देता हूँ। मैंने ये ऐसा बंधन भी नहीं लगाया कि आप नॉनवेज नहीं खाएंगे, शराब नहीं खाएंगे तो मैं आपको दीक्षा नहीं दूंगा। हाँ, मैं उनसे कहता हूँ कि लेटर ऑन स्टेज में दो नाव पे आप पैर नहीं रख सकते, आप इसको छोड़ देना। 99% जो आते हैं वो पहले शराब नॉनवेज तो खा ही चुके रहते हैं, पर वो जैसे ही दीक्षित होते हैं, देव शक्तियाँ उनके आती हैं, तो मैंने कहा आप इसको छोड़, ड्रॉप आउट कर दीजिए। तो धीरे धीरे वो खुद ही ऑटोमेटिकली उस चीज़ को छोड़ देते हैं। और मैं ये भी नहीं कहूँगा कि जो नॉनवेज और शराब ले नहीं पीते हैं वो नॉनवेज और शराब वालों से श्रेष्ठ हो गए, मैं इस तरह की बात भी नहीं करूँगा, क्योंकि इस तरह की बातें, इस तरह की छोटी बातें कोई विराट मस्तिष्क, मेडिटेटिव मस्तिष्क, और जिसे कहना चाहिए कि एक लचीला, परम लचीला मस्तिष्क, इस तरह की कंक्लूजन।
या इस तरह की थ्योरी और टिप्पणियों में नहीं पड़ता, वो अपना वॉकआउट कर जाता है, उसको कोई मतलब नहीं है। जब वर्ल्ड वार सेकंड हुआ तो मास्टर्स उस समय अमेरिका में थे, द मास्टर्स अमेरिका में थे, और उस समय ये कंपलसरी कर दिया गया कि जो भी यंग आदमी है उसको फौज में जाना ही पड़ेगा। द अमेरिकन गवर्नमेंट ने ये कानून पास कर दिया, कानून तो बहुत पास होते हैं, और ये कानून पास हो गया कि आपको वर्ल्ड वार टू में जाना ही पड़ेगा। उनको बुलाया गया, उन्होंने कहा नहीं तो आपको हम डिपोर्ट कर देंगे, आपको भगा देंगे अपने देश से। उन्होंने कहा मैं सर वर्ल्ड वार टू में नहीं जाऊँगा, मैं बंदूक उठा के किलिंग नहीं करूंगा, मैं किसी का मर्डर नहीं करूंगा, मैं लड़ाई झगड़ा नहीं करूंगा, मतलब नहीं करूंगा। उन्होंने क्लियर शब्दों में कह दिया कि मुझे लड़ाई नहीं करना। उनको आपको मालूम है बारह वर्ष तक, ये एक तरह का उनको बारह वर्ष तक उनको जंगल में अकेले रहना पड़ा। एक जंगल में लकड़ी का बना हुआ मचान था, उसके ऊपर रहते थे, मुर्गियां पाल रखी थी, गाय भैंस पाल रखी थी, उन्हीं का दूध पीते थे। न कोई वो सभा ले सकते थे, न शिष्यों को या अपने भक्तों को या अपने उनको संबोधित कर सकते थे, न उनसे बातचीत कर सकते थे, न कुछ कर सकते थे। बारह साल तक उन्होंने बस थोड़ा बहुत लोगों से मिलना जुलना हो जाए, यही हो जाए, एक साधारण जीवन जिया उन्होंने। और जंगल में ही रहते थे, खुद ही खाना बनाते थे, खुद ही खाते थे, खुद ही सोते थे, खुद ही गाय पालते थे, खुद ही सब कुछ करते थे। बारह साल तक वो अकेले रहे, पर वो युद्ध में नहीं गए। उन्हें कहते हैं मैं युद्ध में नहीं जाऊंगा, मेरे को युद्ध नहीं करना है, चाहे कुछ भी हो जाए, कितनी भी बात किया जाए, मैं युद्ध नहीं करूंगा, मैं शस्त्र नहीं उठाऊंगा। और उन्होंने शस्त्र नहीं उठाया, युद्ध नहीं किया, बारह साल तक अकेले रहे। बारह साल बाद फिर कालचक्र का परिवर्तन हुआ, फिर समय परिवर्तन हुआ और वो विश्व गुरु के रूप में प्रतिष्ठापित हो गए। सारी जगह से लोग आए, सारी जगह से लोग उनसे मिलने लगे और सारी चीज़ें चलने लगी। तो ये मेडिटेटिव माइंड है कि मेडिटेटिव माइंड को, को मैं बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर, जिसे कहना चाहिए कि क्रिस्टल क्लियर, कांच के बिल्कुल पानी के समान स्टिलनेस होती है और पारदर्शिता होती है। वो उथला पानी नहीं है, वो गंदा पानी नहीं है, वो मैला पानी नहीं है, वो कंफ्यूज्ड माइंड नहीं है, वो दो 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 मिनट में किसी के सम्मोहन में, आकर्षण में, वशीकरण में आने वाला नहीं है। एक मस्तिष्क को अगर इस पृथ्वी पर समय Meditation की बात क्यों बार कर रहा हूँ, एक मस्तिष्क को अगर इस पृथ्वी पर सर्वाइव करना है तो उसको मालूम है कितने अटैक झेलने पड़ेंगे, कितने लोग उसे बहला, उस मस्तिष्क को फुसलाने की कोशिश करेंगे, बहलाने की कोशिश करेंगे, मस्तिष्क को दबाने की कोशिश करेंगे, उसको भटकाने की कोशिश करेंगे, उसको शराब की दुकान पर ले जाने की खड़ी कोशिश करेंगे, उसको बर्बाद करने की कोशिश करेंगे, उसको मर जाने की कोशिश करेंगे। आपको मालूम है करोड़ों मस्तिष्कों के साथ जब पृथ्वी पर आदमी रहता है तो उसके मस्तिष्क पर कितना इम्पैक्ट डालेंगे, उस मस्तिष्क को मिटा देते हैं। मेरे पास आने वाले शिष्यों का या मस्तिष्कों का यही हाल होता है कि उस मस्तिष्क को ये लाखों करोड़ों जो मस्तिष्क दूसरे बैठे हुए हैं, ये इतने घाघ मस्तिष्क हैं कि उस मस्तिष्क को किसी न किसी तरह से अपनी तरफ खींचने में सम्मोहन, उच्चाटन, वशीकरण, माहर, मारण, मोहन, उस पर सब कुछ हो गया रहता है। उस मस्तिष्क के साथ क्या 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 नहीं होता है आपको नहीं मालूम। पिछले पाँच हज़ार सालों में, पच्चीस हज़ार, पाँच हज़ार सालों के मानव सभ्यता में जितना ज़्यादा इंसान इंसान को टॉर्चर कर सकता है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं हुआ है। जितने नए नए तरीके निकाल लिए गए, साइकोलॉजिकल लेवल पे, फिजिकल लेवल पे, मेंटल लेवल पे, फाइनेंशियल लेवल पे, सिर्फ और सिर्फ शोषण, दबाना और उसको बर्बाद करने की ही कोशिश होती है। और ऐसे बर्बाद होते मस्तिष्कों को गुरु उठाता है, उनको द ग्राउंड प्रदान करता है और ये नागफणी का पेड़ जैसा आप उगा दिख रहे हैं, इनको भूमि प्रदान करता है कि यहाँ पे तुम उगो, यहाँ पे कोई तुम्हें डिस्ट्रॉय करने नहीं आएगा, यहाँ पे कोई ख़त्म करने नहीं आएगा। और मैं खुद आके इस गुफा में बैठूंगा आपके साथ, और आज मैं बैठा हूँ, आगे फिर मैं आपसे और बात करता हूँ। अब मैं आपको Nikhildham से आधा किलोमीटर की दूरी पर सबसे रहस्यमयी जगह लाया हूँ। आप इसे देखो, ये सबसे रहस्यमयी स्थान है। इधर से आप इसको देखेंगे तो आपको समझ में आएगा। यहाँ से देखो आप, आइए यहाँ से देखो, इस रहस्यमयी चट्टान को देखिए आप, दोनों तरफ आप देखिए, ये साक्षात चतुर्भुज आकार में है, विष्णु के आकार में है। और इसको अन्य धर्मों में भी ऐसा ही चट्टान रखी हुई है। ये इस पृथ्वी की चट्टान नहीं, ये कहीं और की चट्टान है। आप देखिए चारों तरफ प्लेन है। चलिए चलो, एक बार मैं बड़े गुरुजी के पास गया तो थोड़ा कुछ पैसे की बात को लेकर अ, मेरे मन में कुछ एक आम शिष्य जो होते हैं वो पैसे को सोचते हैं कि गुरुजी क्या गए तो थोड़े पैसे खर्च हो गए, ये हो गया, वो हो गया, एक सोच होती है। आप इस चट्टान को देखिए, ये पीपल का पेड़ है, नहीं बरगद का पेड़ है, और आप देखो यहाँ से बरगद पूरा इस चट्टान को अपने आप ढक रहा है। अब पहले मैं आपको चट्टान दिखाता हूँ, फिर आगे की बात बताऊंगा, जो कि आज के एपिसोड की बहुत ही महत्वपूर्ण बात होगी। आइए आ जाओ। और ये अकेले जाके पूरी पर, परिक्रमा करके चट्टान के आएगा, फिर मैं इससे बात करूंगा। ठीक है, यहीं तक देख लो तुम तो। आप यहाँ पे देख रहे हैं इस चट्टान को, और सिर्फ एक विशाल शिलाखंड रखा हुआ है, और इस शिलाखंड के पास मैं आपके पास खड़ा हुआ हूँ। और तो एक गुरु जी के पास मैं गया तो वो मुस्कुरा दिए। उन्होंने मुझे कहा, अरविंद आज मैं तुझको एक कहानी सुनाता हूँ। मैंने कहा जी गुरु जी कैसी कहानी सुनाना चाहते, सुनाइए। तो उन्होंने मुझसे बोला कि आ, एक आदमी था, उसकी बहन थी, उसके जो बहन, वो आदमी बहुत बड़ा वकील था, और जो उसकी बहन थी उसके बच्चे ने कोई क्राइम व्राइम कर दिया तो पुलिस ने उसको पकड़ लिया, उसकी जमानत होनी थी। तो बहन बार बार भाई के पास जाए कि मेरा सगा भाई वकील है, कुछ काम कर देगा, कुछ कर देगा। तो भर हाँ हाँ कर दे, पर कुछ कह नहीं पाए, जमानत नहीं हो पा रही थी। तो फिर एक दिन भाई ने हिम्मत के कह, कह दिया कि पच्चीस हज़ार रुपये लगेंगे जमानत के लिए बच्चे की। तो बहन और उसके आदमी को बहुत बुरा लगा कि देखो हमारा सगा है और इसका सगा मामा है बच्चे का और पच्चीस हज़ार रुपये मांग रहा है जमानत के लिए, इतना बड़ा वकील है। खैर उन्होंने, गरीब लोग थे, उन्होंने अपनी चूड़ी वूड़ी बेच के, ये बेच के किसी तरह से उसको पैसे दिए। जब वो पैसे लेकर गया हाथ में तो उसने फिर जाके बहुत अच्छी जिरह की कोर्ट में और उसी समय अपने भतीजे की जमानत करा ली। और जमानत कराने के बाद छूट गया वो, पच्चीस हज़ार रुपये तो उसने ले लिए थे। तो जब जमानत कराने के बाद वो छूट गया तो उसने आ, अपनी बहन को लेकर और बोला चलो मेरे घर चलो, और वो उनको घर लेकर आया। उसने उनको पच्चीस हज़ार रुपये भी वापस किए, उसकी चूड़ियाँ भी छुड़वा कर वापस दी और इक्यावन सौ रुपये अलग से दिए और उनका पुत्र भी उनको समर्पित किया। बोला देखो बहन ऐसा है, मैं वकील हूँ, मेरी हैबिट है, अगर जब तक मुझे पैसे कोई नहीं देता मेरा मुंह नहीं खुलता, मैं काम नहीं कर पाता। और तुमसे पच्चीस हज़ार इसलिए मांगे थे कि जब तुम पच्चीस हज़ार मुझे दे दोगी तो मैं खुल के काम कर पाऊंगा और इस बच्चे को छुड़ा पाऊंगा। पर ये अपने पच्चीस हज़ार रखो, ये अपनी चूड़ियाँ भी जो तुमने गिरवी रखी थी वो भी मैंने छुड़वा दी हैं, उसके साथ में आपको क्या कहते हैं ये इक्यावन सौ रुपये मेरी तरफ से रखो, ये बच्चा भी अपना ले जाओ और मेरा आशीर्वाद है, कभी भी कोई काम हो तो बता देना। तो गुरुजी मुस्कुरा दिए, बोले गुरुजी ने कहा ये हैबिट है बेटा, ये हैबिट्स होती है, ये चीज़ें होती हैं, एक लोक लज्जा निवारणार्थ होता है। तो इसीलिए कभी-कभी कुछ पैसे रुपए लोगों के खर्च हो जाते हैं अध्यात्म में, जो भी चीज़ें होती हैं, सारी बातें होती हैं। पर उसके बाद होता यही है कि गुरु उसके पच्चीस हज़ार भी लौटा देता है, उसकी चूड़ियाँ जो गिरवी रखी वो भी लौटा देता है, उसको इक्यावन सौ रुपये ऊपर से देता है, और जो बच्चा रहता है उसका केस भी उसको फ्री में सॉल्व कर देता है। This is the gift, the gift. और स्पिरिचुअलिटी 99.9% कुछ भी नहीं है, कोई कुछ नहीं कर सकता, इट इज़ द गिफ्ट. कभी किसी के द्वारा गिफ्टेड होता है, कभी कोई किसी के द्वारा गिफ्टेड होता है, कोई किसी के द्वारा ट्रेंड होता है, किसी के द्वारा मोटिवेटेड होता है, किसी के द्वारा उसका बर्थ दिया गया रहता है, स्पिरिचुअल बर्थ दिया गया रहता है। और मैं इस चीज़ को बहुत बखूबी से समझता हूँ। आप यकीन नहीं मानेंगे, पंद्रह सोलह साल की उम्र से I was in touch with the master. मैंने उनकी कितनी किताबें पढ़ी, मिला, सारी चीज़ें होती रही, पर मैं सोचता था मैं क्यों कर रहा हूँ, इसका क्या लाभ होगा, फाइनेंशियली क्या लाभ होगा, इससे क्या मिलेगा मुझे। ऐसा ही मेरे साथ था कि मैं when I was seventeen years old मैं योग करने लगा, और योग करते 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 पच्चीस साल छब्बीस साल की उम्र आ गई, दस साल पंद्रह साल हो गए योग करते करते। तो कहीं मैं सोचा भाई ये योग क्यों कर रहा हूँ, ये योग मुझे कोई योग गुरु तो बनना नहीं है, योग टीचर तो बनना नहीं है, मुझे आसन सिखा के पैसा कमाना नहीं है। ये सुबह दो ढाई घंटे में रोज़ योग करता हूँ, मारा मारी करता हूँ, प्राणायाम करता हूँ, सारी चीज़ें करता हूँ, शरीर को बिल्कुल लचीला बना रखा है, कंडीशनड कर दिया है एक तरह से कि बिना योग के मैं कुछ करता ही नहीं हूँ। लोग चिल्लाते भी हैं कभी तुम सुबह का समय एंजॉय नहीं करते हो, सिर्फ योग ही करते रहते हो, समय बर्बाद करते हो।
पर मुझे लगता था मैं क्यों करता हूँ, पर मुझसे कोई करवाता था, मुझसे कोई चीज़ मुझे प्रेरित करती थी, और वो भी बिना किसी कारण के। आज मैं अगर इस चीज़ को पलट के देखता हूँ तो हाँ यही पाता हूँ कि जो स्पिरिचुअल काम मैं कर रहा हूँ, जिस मार्ग में मुझे आगे काम कराया गया, जिस चीज़ में मुझे आगे लाया गया, तो उसमें मैं योग के और अपने ध्यान प्राणायाम जो भी चीज़ है उन सब चीज़ों के भी योगदान को भूल नहीं सकता, उन सब चीज़ों के विजन को भी भूल नहीं सकता, उस चीज़ों को भी अलग नहीं कर सकता। और ये जगह पर भी मैं आना नहीं चाह रहा था। आपको एक बात बताऊं, ये सामने जो ज़मीन देख रहे हैं ना आप, ये सारे, सारी ज़मीन देख रहे हैं, आज से दो ढाई साल तीन साल पहले किसी ने मुझसे कहा गुरुजी आप ये ज़मीन खरीद लो। अब आप बताओ, हर आदमी मेरे पास आके बोलता है मेरी मेरी ज़मीन खरीद लो, मैं सस्ते में दे दूंगा, ये कर दूंगा, वो कर दूंगा। मैंने कहा मैं यार ज़मीन वमीन क्या करूँगा, Nikhildham ही बहुत बड़ा है। और ज़मीन तो मैंने नहीं खरीदी, पर ये जगह मुझे बुला रही थी कि इसी बहाने मैं यहाँ पर आया। उन्होंने कहा आप एक बार आके मेरी ज़मीन को देखिए, आप देखिए ज़मीन कितनी ब्यूटीफुल है, कितना प्यारा है। पर मैंने ज़मीन तो नहीं खरीदी, पर यहाँ पर आने के बाद अब आप ये देखिए, अब आपको इसके अंदर गुफा भी नहीं दिख रही, कुछ भी नहीं दिख रहा है, ये सब पेड़ लग गए। हम लोग इस सीजन में पेड़ों को छोड़ देते हैं लाके, यहाँ पे गड्ढा खोदेगा एक लड़का आके पेड़ को छोड़ जाएगा और वो पेड़ धीरे धीरे बड़ा होकर अपनी जगह ले लेगा और अपने आप में, चाहे वो नागफनी हो, चाहे वो अपराजिता हो, चाहे कुछ हो, वो अपने आप बड़ा होता रहेगा, अपने आप सारी चीज़ें होती रहेंगी। और ये साक्षात विष्णु है। ये चतुर्भुज शिला जो है, मैं इसको बहुत देखता हूँ और इसमें साक्षात विष्णु का वास है, श्री विष्णु का वास है। देखो आप कैसे ढक लिया है इसको पत्ते, इसको कैसे कहते हैं ना, शेषनाग के समान पूरा इसको पत्तों से ढक के इसको रखे रखे हुए। ये किसी का लगाया हुआ पेड़ नहीं है और ये बहुत आकर्षित करती है मुझे। जब भी मुझे समय मिलता है मैं यहाँ पर आकर बैठता हूँ और अपनी ये अनुभूतियाँ होती हैं, अपनी ही चीज़ें होती हैं और अपनी ही बातें होती रहती हैं। और आप सब, आप सब शिष्यों को भी आज मैं यहाँ पर लेकर आया हूँ। और आप लोग मेरा वीडियो देखते हो, मुझे मालूम है, आप लेट के मत देखा करो बिस्तर पे। आप सोचो लेट के बिस्तर पे देख के पी लो, बीड़ी पीते हुए मेरा वीडियो देखो, कुछ खाते हुए मेरा वीडियो देखो, ये सब मत करो। आप आराम से पाँव के ऊपर लैपटॉप रख के मेरा वीडियो देखो, आप मज़े करते हुए मेरा वीडियो देखो, मुझे पसंद नहीं है। आप इसे देखो, हंड्रेड परसेंट देखो। आपका जैसे मैंने कहा बच्चों का माइंड होता है, वैसा माइंड के साथ हंड्रेड परसेंट आप एफिशिएंसी लगा के इस वीडियो को देखिए। ये गुरु का है और इसमें संशय की कोई बात नहीं, इसमें प्योर एनर्जी फ्लो हो रही है और वो एनर्जी फ्लो हो रही जो आपको परिवर्तित कर देगी। परिवर्तन नहीं हो पाता, परिवर्तन बहुत मुश्किल है। ये एनर्जी आपके साथ लाइफ लॉन्ग चलेगी, आपकी लाइफ का टर्निंग पॉइंट बनेगी, आपको हमेशा पॉजिटिविटी देगी, आपको संकटों से उबार लेगी, आपके जीवन में कुछ अनकहा, कुछ मैजिकल घटित कर देगी। घटित होना ही है, पर जरा वीडियो को ढंग से देखो। क्यों? क्योंकि मैं बहुत, आपका गुरु बहुत हैवी मेडिटेटिव माइंड का आदमी है, वो एक एक चीज़ देख लेता है और मुझे भी एक एक चीज़ देखता है, कोई ना कोई देखता रहता है। बहुत सारी अदृश्य आंखें मुझे भी देखती हैं, मुझे भी वॉच करती हैं। आपको भी बहुत सारी, जैसे आप वीडियो चालू करेंगे आपको अनंत अदृश्य आंखें आपको देखने लगेंगी, आपको कमरे में अनुभूति हो जाएगी। वीडियो नहीं है ये, ये अनुभूति है, ये मेरा साक्षात प्रेजेंस है। जो भी खोल के देखोगे, मैं आपको अपने आपके कमरे में आज से पाँच फुट की दूरी पे आपको मेरी प्रेजेंस मिल जाएगी। आप इसको आजमा के देखिए। हम सिर्फ Nikhildham से पचास कदम की दूरी पे हैं, ज़्यादा दूरी नहीं है ये Nikhildham, पचास कदम आप समझ सकते हैं। बिल्कुल Nikhildham से यहाँ से उतरेंगे, पाँच मिनट बाद हम, सात मिनट बाद हम Nikhildham के अंदर होंगे। ये देखिए, ऐसे चलो, ये कितने पेड़ लगाए गए हैं यहाँ, ऐसे दिखाओ, ये अभी भी लग रहे हैं, ऊपर दिखाओ यहाँ, और ये देखो आप, ये कोई हमने खरीदा नहीं है, ये एक और गुफा आ गई। यहाँ आप आराम से बैठ सकते हैं। नीचे, यहाँ से नीचे दिखाओ बैठ के कितना अच्छा दिख रहा है, और दिखाओ ऐसे। हाँ देखिए, इसके नीचे बिल्कुल छांव है और टेम्परेचर बहुत कम है इसके नीचे। हम, मैं अपने जीवन में यही देख रहा हूँ, हर चीज़ में यही देख रहा हूँ कि हम अपने पूर्वजों को पितृ पिंडदान देते हैं, सब कुछ करते हैं, महिमा मंडन करते हैं, सारी बातें अच्छी हैं, पर ऐसा कोई ज़रूरी नहीं कि पूर्वज, अगर आप महाभारत पढ़ेंगे, रामायण पढ़ेंगे, आप महाभारत के चरित्रों को पढ़ेंगे तो कोई इसमें कोई बहुत अच्छे पूर्वज थोड़ी हैं। जिस तरह के गुरु हुए हैं, जिस तरह के महामहिम हुए हैं, जिस तरह के भाई हुए हैं, ईश्वर न करे ऐसे भाई और ऐसे लोग मिले। और मेरे पहले की पूर्वजों को देखूं, अगर मैं अपने माता पिता को देखूं या उनकी एक पीढ़ी बात को देखूं जिसको मैं देख चुका हूं, ऐसे बहुत सारे लोग शरीर छोड़ गए हैं। वो नेचुरली वो पूर्वज हैं, हमें पैदा किया है, बड़ा किया है, सारी चीज़ें की हैं, जो उनसे बन सका वो कर गए। पर वो हम महिमा इतने, इतना तो वो लोग नहीं कर गए कि हम उनका महिमा मंडन करें। अगर 1940 के दशक के लोग हैं, 1950 के दशक के लोग हैं, 1960 के दशक के लोग हैं, आप उनका महिमा मंडन करते तो ठीक है, आप कर सकते हैं, आप स्वतंत्र हैं, पर ऐसा नहीं है कि आज के, आज का मनुष्य बुरा है और वो बहुत अच्छे थे, ऐसा कुछ नहीं है। ये सब कहने सुनने की बातें हैं। और पहले के लोगों में एक बुराई बहुत ज़्यादा थी जो आज भी चली आ रही है, उनके द्वारा हमें गिफ्ट में मिलती जा रही है कि हम सारी चीज़ गन पॉइंट पे जाते हैं, बंदूक की नोक पे जाते हैं।
आपको इस गुफा में पचास कदम दूरी से एक बात बोलना चाहता हूँ, बंदूक की नोक से ज़िंदगी बंदूक की नोक से क्रिएटिविटी नहीं होती। अगर आप पिकासो के यहाँ पे बंदूक अड़ा दो और बोलो, बंदूक तो एक साइन है, एक सिंबल है, कहने का मतलब ये कि आप पिकासो को अड़ा दो या रविन्द्रनाथ टैगोर को बंदूक की नोक पे अड़ा दो, बोलो कि आप गीतांजलि लिखिए, आपको पाँच दिन के अंदर गीतांजलि जैसा महाकाव्य लिख के देना है और पाँच नहीं लिख के दोगे तो आपको पनिशमेंट होगा, आपको जेल में डाल देंगे, आपका जो भी होगा एक्स वाई जेड कुछ भी आप उनको शर्त लगा सकते हो कि ऐसा होगा वैसा होगा, आप ऐसा कह सकते हो। आप किसी चित्रकार से कह सकते हो कि दस दिन के अंदर तू वर्ल्ड की सबसे खूबसूरत पेंटिंग बना के दे। आप मुझे भी गन पॉइंट पे कह सकते हो कि एक साल के अंदर ये पूरे क्षेत्र को हरा भरा कर दो, दिखाओ इधर। एक साल तो क्या मैं सौ साल में भी नहीं कर पाऊंगा, फिर हरा भरा करना तो दूर, मैं सौ साल में भी नहीं कर पाऊंगा, भाग जाऊंगा, भाग जाऊंगा, पक्का भाग जाऊंगा। कौन मरेगा, कौन गन पॉइंट पे काम करेगा? और यही आदत हमारे पूर्वजों ने हमारी ज़िंदगी को बर्बाद करने में लगाई है और यही आदत हम अपने, यही आदत वर्तमान में भी हम अपने भविष्य को बर्बाद करने में लगा रहे हैं। मैं देखता हूँ बच्चों के ऊपर कितना प्रेशर है, कितना तनाव है। माँ बाप ने उनके छाती पे, उनके सर पे बंदूक रख रखी है कि तुमको पंचानवे परसेंट नंबर चाहिए, सौ परसेंट नंबर चाहिए, तुमको ये बनना है, तुमको वो बनना है, तुमको बारह घंटे पढ़ना है, चौबीस घंटे में तीन घंटे सोना, सिर्फ पढ़ते ही रहना है, या बहुत सारी बातें हैं। हम ऐसा ही पॉलिटिशियन, पॉलिटिशियंस हमारे ऊपर बंदूक ताने हुए हैं कि आप हमें वोट देंगे नहीं तो ऐसा ऐसा हो जाएगा, और हम पॉलिटिशियंस के ऊपर बंदूक ताने हुए हैं कि आप हमको ये रिजल्ट ओरिएंट करके दीजिए। तो ये इसने हमारी ज़िंदगी को नर्क बना दिया है। हमारी ज़िंदगी से Meditation को, ध्यानस्थ को, हमारी ज़िंदगी की meditation is a beauty, is a life, is a liveliness, एक जिसे कहते हैं एक आनंद है, एक एस्टकेसी है। इस एस्टकेसी को छीन लिया। अगर किसी को बंदूक अड़ा दोगे तो वो क्या एस्टकेसी जानेगा, वो तो अब रोने लगेगा, हाथ पांव कांपने लगेंगे उसके कि मुझे ये करना है। आप देखिए किस तरह से पुलिस वालों के ऊपर काम का तनाव रहता है, वो कितने हिंसक हो जाते हैं, कितने क्रूर हो जाते हैं। सेना के ऊपर काम का दबाव, दबाव कितना रहता है, कैसी हो जाती है। प्रोफेसर्स, लेक्चरर्स के ऊपर कितना दबाव रहता है, वो किस तरह के बिहेव करने लगते हैं, वो सेफ साइड खेलने लगते हैं। और जब एंटायर सोसाइटी सेफ साइड खेलना शुरू कर देती है तो Meditation तो समुद्र में छलांग लगाने के जैसा है कि समुद्र का ना ओर है ना छोर है, पर हमने छलांग लगा दी इसमें, वो उसके लिए इतनी पावर चाहिए। और जब किसी के सर पे बंदूक अड़ा के काम कराओगे तो क्या काम करेगा? कई शिष्य आएंगे तो ऐसा बोल देंगे, गुरुजी मेरा ये काम चाहिए, कितने दिन में होगा, कितने कितने लाख मंत्र जाप मैं करूं, कितने दिन में सिद्ध हो जाएगा। मैं समझ जाता हूं ये आदमी गन पॉइंट पे, इसने अपने पूर्वजों से गन पॉइंट पे बात करना सीखा है समाज से, और ये गन पॉइंट पे बात कर रहा है। नहीं होगा। आप द, आप बीस साल तक मेरा दिया मंत्र जाप करते रहो, कुछ नहीं होगा। मत करो मंत्र जाप, छोड़ दो। आप मुझसे पूछो कितने दिन में आप काम कर दोगे, मैं नहीं कर पाऊंगा काम। आपका बनता, आपका काम जो मेरे को तीन दिन में कर देना चाहिए, शायद मैं तीन महीने में भी आपका काम नहीं कर पाऊंगा, गन पॉइंट पे काम नहीं कर पाऊंगा। मेरे हाथ पाँव फूल जाएंगे, आपका काम बनता काम मेरे से नहीं होगा, मैं बिल्कुल नहीं कर पाऊंगा उस काम को। तो गन पॉइंट पे क्रिएटिविटी कभी नहीं हो सकती। अगर आप किसी डॉक्टर के छाते दिमाग में बंदूक रख दो, बोल दो मरीज मरना नहीं चाहिए, नहीं तो मैं तुम्हें गोली मार दूंगा, तो वो तो मरीज नहीं भी मर रहा होगा तो मर जाएगा मरीज। फिर डॉक्टर क्या ऑपरेशन करेगा, क्या उसकी सर्जरी करेगा, क्या उसे ठीक करेगा? हमने अपने माँ बाप से, अपने भाई बहनों से, अपने लोगों से, अपनी समाज से, अपनी सोसाइटी से, सब चीज़ से गन पॉइंट पर बात करना सीख लिया है। हम सारे पृथ्वी से, सारे ब्रह्मांड से, ये फ्रेंडशिप थोड़ी है। This is not a friendship at all. आप किसी को किसी से बहुत अच्छा खाना बनाने की बात कर दो, बोलो गन पॉइंट पे तो खाना नहीं बना पाएगा अच्छा। उसको समय चाहिए, उसको क्रिएटिविटी चाहिए, उसको टाइम चाहिए, उसको ऐसे गुफा में बैठने के लिए चाहिए, उसको शांत चाहिए, तब जाके वो आपको कुछ कह पाएगा, तब आपको, आपको वो बेसिक आपके कोर को, हार्ट को टच कर पाएगा। और मैं आपके हार्ट को टच कर रहा हूँ, आप अपना अवलोकन करके देखिए क्या है शादी। पत्नी पति से गन पॉइंट पे बात करती है और पति पत्नी से गन पॉइंट पे बात करता है। सारे व्यापारी से ग्राहक गन पॉइंट पे बात करता है और ग्राहक से व्यापारी भी गन पॉइंट पे बात करता है। सबने एक दूसरे पे बंदूक तान रखी है, ये ऐसा काम करके ऐसा ऐसा करके तो बंदूक की नोक पे काम चाहते हैं। तो बंदूक की नोक पे कम से कम एटलीस्ट आप जो समाज में जो सीखते हो करिए, पर स्पिरिचुअलिटी में बंदूक की नोक पे कुछ नहीं होगा, गन पॉइंट पे Meditation नहीं होगा। आप सुबह उठ के सोचो कि अभी तो मेरे को जाना है, ऑफिस जाना है, आप दिमाग में इतने लक्ष्य बैठा के बैठो कि अभी मुझे दो घंटे बीस मिनट का टाइम है, चलो बीस मिनट में मैं Meditation कर लेता हूँ। ये सिर्फ एक तरह का खेल खिलौना है। आप अपने मस्तिष्क को बहकाने की और उसको इधर उधर बहलाने की कोशिश कर रहे हैं कि चलो ध्यान नामक चीज़ भी एक, एक साइकोलॉजिकल खिलौना है, उससे हम खेल लेते हैं बीस मिनट में, कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होता उसमें। तो ये जो गन पॉइंट की ज़िंदगी है, ये गन पॉइंट की आप दवाई आपको क्या फ़ायदा करेगी? तीन दिन में दवाई ठीक कर देनी चाहिए, ऐसा कहीं होता है क्या? अरे हो सकता है तीन दिन की जगह चार दिन खानी पड़ जाए, पाँच दिन खानी पड़ जाए, हो सकता है दो दिन में ठीक हो जाए, हो सकता है एक गो एक खुराक में ठीक हो जाए। ऐसा मैं भी दवाई खाता हूँ, मुझे मालूम है, पर गन पॉइंट पे काम नहीं होता, गन पॉइंट पे मित्रता नहीं होती, गन पॉइंट पे कोई पेड़ बढ़ा नहीं। अगर मैं किसी पेड़ को बंदूक तान के बोल दूं कि अगर तू नहीं बढ़ेगा तो मैं तेरे को काट डालूंगा, तो क्या पेड़ बढ़ेगा? वो बढ़ना तो दूर, दूसरे दिन सूख जाएगा। अगले बार आओगे तो अगर आप पेड़ से कह के जाओ कि अरे तू अगले बार नहीं, अगर लंबा मिला मैं दो फुट तो तू मैं तुझे काट दूंगा, मैं तुझे काट दूंगा, तो सोचे काट देंगे, इससे अच्छा मैं सूख के मर ही जाता हूँ, वो सूख के मर जाएगा। तो ये जो सृष्टि है वो नरक इसलिए बनी है, सारी चीज़ें इसलिए बनी है कि जब तक हम गन पॉइंट पे बात करते रहेंगे ज़िंदगी में, एक दूसरे के प्रति, एक दूसरे के प्रति व्यवहार करते रहेंगे, कुछ भी कर लो आप, कितना भी कर लो, क्यों क्यों नहीं हो जाता? ऐसा होता है। आपने कभी उनको देखा है, हीरो हीरोइनों को देखा है? मैं बहुत मिला हूँ इनसे। आपने कभी बड़े I S I P S ऑफिसरों से मिले? मैं बहुत मिला हूँ इनसे। आप किसी बड़े लोगों से मिलिए, वो इतने ओवर कॉन्शियस होते हैं। कॉन्शियस होना होना एक अलग बात है, वो इतने ओवर कॉन्शियस होते हैं कि वो हर दो मिनट में अपना बाल बाल में कंघी करते कहीं बाल यहाँ से कम ना हो जाए, कहीं यहाँ से बाल सफ़ेद ना दिख जाए, कहीं यहाँ से थोड़ा पेट उठा हुआ ना दिख जाए, कहीं यहाँ से हमारे थोड़ा फिगर में हम थोड़ी हमारी उम्र ज़्यादा ना दिख जाए। वो इतने ओवर कॉन्शियस होते हैं, वो इतना झूठ बोलते हैं कि अपनी उम्र भी दस साल कम लिखा लाते हैं अपने पासपोर्ट में, क्योंकि हम अगर हम चालीस के हो गए तो हमको दिखाना है हम पैंतीस के हैं, बत्तीस के। अगर हमारे थोड़े बाल यहाँ से कम हो गए, अरे बाल कम हो गए हो गए, क्या करूं, कम हो गए तो क्या करूं, उसके लिए क्या रस्सी बांध लूं उसमें। तो ये लोग इतने ओवर कॉन्शियस होते हैं, इतने सारे लोग होते हैं कि रास नहीं आते इनसे, इनसे ये स्पिरिचुअलिटी के लिए ज़ीरो होते हैं। और जो आदमी अति ओवर कॉन्शियस होता है, सेल्फ एक्सप्रेसिव होता है, जो आदमी बहुत ज़्यादा अपने आप को खुद को एक्सप्रेस करने की कोशिश कर रहा है, वो पृथ्वी के एक्सप्रेशन को क्या देखेगा, कुछ नहीं देख पाएगा। यहाँ बैठकर मैं इस पृथ्वी के, इस ब्रह्मांड के एक्सप्रेशन को देख रहा हूँ। मैं तो नीचे बैठा हूँ, ज़मीन पे बैठा हूँ, यहाँ बैठा हूँ, नीचे बैठा हूँ, बैठा हूँ तो बैठा हूँ। अगर मैं ही खुद ही अपने आप को एक्सप्रेस करने बैठ जाऊंगा तो फिर आपको मुझे पेड़ पौधे दिखाने की क्या ज़रूरत है। आप क्या सोचते हैं कि आपने कभी पेड़ पौधे नहीं दिखाए, मैं आपको पेड़ पौधे दिखा रहा हूँ? नहीं, इसके पीछे बहुत सारे रहस्य हैं, बहुत सारी बातें हैं। मैं आपको विराटता से जोड़ रहा हूँ, मैं आपको नेचर से जोड़ रहा हूँ, मैं आपको उसकी carbon copy, blunt carbon copy जो मैकेनिस्टिक लाइफ है, जो मशीन से उससे अलग कर रहा हूँ, क्योंकि मैकेनिस्टिक प्रोसेस स्पिरिचुअलिटी नहीं है और डिविनिटी तो बिल्कुल भी मैकेनिकल प्रोसेस नहीं है, ब्लिस तो बिल्कुल भी मैकेनिकल प्रोसेस नहीं है। मैं जब भी किसी, बचपन से मेरी आदत है, जब भी किसी गरीब आदमी को देखता हूँ, वो मुझे नहीं देख पाता, पर मैं उसे देखता रहता हूँ। गरीब होता है, दुकान चलाता था, होता जो भी करता होता है, मेरे मन से एक ही ब्लेसिंग निकलती है, यार ये आदमी पे पैसा अच्छा है, ये पैसे वाला हो जाए, इसका काम अच्छा चल जाए, इसका काम धाम अच्छा चले, ये बहुत पैसे वाला हो जाए, ये जगह बहुत अच्छी हो जाए, अच्छा है यहाँ पे। और वो, वो जो आपके समय by the core of your heart जो आपकी ब्लेसिंग्स निकलती हैं, ऐसा थोड़ी गुरु ही ब्लेसिंग देता है। ब्लेसिंग देना हर आदमी का जन्मसिद्ध अधिकार है। गुरु क्या, एक बच्चा भी ब्लेसिंग दे सकता है, एक सड़क पे चलती औरत भी ब्लेसिंग्स दे सकती है, और उसकी ब्लेसिंग्स भी, उसका आशीर्वाद भी फलीभूत हो सकता है। आशीर्वाद में और प्रार्थना में बहुत ताकत है। तो जब आपके अंदर से यूनिवर्सली ये ब्लेसिंग्स निकलती रहेंगी और बिना देखे बिना जाने कि नहीं ये हो जाना चाहिए। अब मैं वहाँ पे गया था, आपको नागफड़ी का पेड़ दिखाया, अब वो आप तो कभी जाओगे नहीं, देखोगे नहीं कहाँ क्या हुआ है, कौन जाएगा इतनी दूर पत्थर पे, पर ब्लेसिंग तो वहाँ भी दी जा सकती है, उसको भी दी जा सकती है। वहाँ पे भी उससे एक मेरा अनजान दोस्त वहाँ भी पड़ा हुआ है, उस अनजान दोस्त को देखने भी, मिलने भी मैं चला जाता हूँ। तो ब्लेसिंग्स में बहुत ताकत है, शिष्य भी ब्लेसिंग्स दे सकते हैं। अधीश्वर हुए, एक स्वामी जी हुए, वही ब्लेसिंग देंगे, ऐसा कुछ नहीं है। कोई भी ब्लेसिंग्स दे सकता है, किसी के भी गुड विशेष निकल सकते हैं, कब किसके गुड विशेष कहाँ पे काम आएंगे कह नहीं सकते। यही श्री विद्यायुक्त संसार है और आपके अंदर से ब्लेसिंग्स निकलती रहनी चाहिए। मेरे पिताजी ने एक बात मुझसे कही थी, जिसको मैंने उनकी बहुत सारी बातें तो गठान नहीं बांधी, क्योंकि मैंने पहले कहा कि वो गन पॉइंट पर बात करने वाले लोग होते हैं, सभी के घर में होते हैं, मुझे पसंद नहीं आते बहुत ज़्यादा। अधिकतर वो उनको बेचारों को मालूम नहीं होता, फिर भी वो गन पॉइंट पे बात करते। सबसे बड़ी बात होती है अनअवेयर रह के भी वो गन पॉइंट पे, वो इंटेंशनली नहीं करते हैं, पर वो धीरे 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 उनके खून में इतने सालों में शामिल हो जाता है कि वो गन पॉइंट पे ही बात करते हैं।
अब बहुत सारे लोग कहते हैं गुरु करने से क्या फ़ायदा होगा? अरे मैं कोई फ़ायदे की चीज़ हूँ क्या? बहुत सारे लोग बोलते हैं गुरु जी का कैसेट देके तुमको क्या मिल जाएगा, गुरु जी के शिविर में जाकर तुमको क्या फ़ायदा होगा, क्या क्यों पैसा बर्बाद कर रहे हो? अब क्या बोलूँ मैं, ऐसे गन पॉइंट पे बात करें उनसे मैं ये पूछना चाहता हूँ तुम्हारे पास बैठ के क्या मिल जाएगा? पचास साल से बीस साल से लड़का तुम्हारे घर में पड़ा हुआ, उसको क्या मिल गया? तुमने क्या कर दिया? वो चौरस्ते पे तीन घंटे रोज जाके बैठता वहाँ उसको क्या मिल जाएगा? एक लड़की से वो बीस दस बार दिन में चार घंटे बातचीत करता है, उसको उसको क्या मिल जाएगा? ऐसी मैं मिलियंस ऑफ चीज़ें गिना गिना सकता हूँ जो वो करता है जीवन में, उसको क्या मिल जाएगा? अरे मैं तो यहाँ तक कह रहा हूँ, खुल के कह रहा हूँ आज की डेट में कि तुम डिग्री लेके भी तुमको क्या कौन सी नौकरी मिल जाएगी? बहुत सारे डिग्री वालों को देखता हूँ घूमते रहते हैं, कुछ नहीं मिलता। बड़ी बड़ी डिग्रियाँ लेके भी लोग आ, आ, करते हैं, इंजीनियरिंग में डिग्री खोलते हैं ज्वेलरी शॉप। अभी कहाँ इंजीनियरिंग की डिग्री, कहाँ ज्वेलरी शॉप, दोनों में ज़मीन आसमान का फ़र्क है, पर खोलते हैं। क्या करें? क्योंकि ये देश में सबसे बड़ी दिक्कत क्या है, हमारे देश में एक प्रॉब्लम ये है, हमारे देश में ऑप्शंस नहीं है, हम लोग ऑप्शंस लेस लोग हैं। इसीलिए नेता का लड़का नेता बनता है, डॉक्टर का लड़का डॉक्टर बनता है, मंत्री का लड़का मंत्री बनता है, होटल वाले का लड़का होटल चलाता है, गुरु का लड़का गुरु बन जाता है। बस खुशकिस्मती से मेरा कोई औलाद नहीं, इसलिए वो क्या गुरु बनेगा, मैं तो खाली आदमी हूँ। पर ये ऑप्शन लेस है कि आपके पास यहाँ पे लोगों में ऑप्शन ही नहीं, हीरो के बच्चे हीरो बन जाते हैं क्योंकि ऑप्शंस नहीं है हमारे पास। और ये इस देश की सबसे बड़ी दिक्कत है कि यहाँ पे ऑप्शंस नहीं है और दो लोग ऑप्शंस ढूंढना नहीं चाहते। हाँ, मेरा बाप कोई गुरु तो था नहीं, फिर भी मैं गुरु बनाऊं। मेरे, मेरी तो सात पीढ़ी में कोई गुरु नहीं रहा होगा। मैं तो क्षत्रिय हूँ, तो सब लड़ने मरने वाले, तलवार भाला लेके लड़, लड़ाई झगड़ा करने वाले, आदमी आदमी को काटने वाले लोग रहे हैं। तो उनके यहाँ से तो एक आदमी ऐसा भी निकला जो नॉनवेज भी नहीं खाता, कुछ भी नहीं करता, तो हंसते हैं बहुत सारे। तो कहने का मतलब है कि ये देश ऑप्शन लेस है। और इस देश में आज मैं बच्चों को यही कहता हूँ कि ऑप्शंस इतने होने चाहिए कि इंजीनियर का लड़का गुरु बन जाए ना, किसने रोका, बन जाए, उसको छूट होनी चाहिए, हर आदमी को छूट होनी चाहिए। इंजीनियर का लड़का गुरु बन जाए, भाई चप्पल बनाने वाला लड़का गुरु बन जाए, किसने रोका? जिसमें जो बड़े गुरुजी एक बात कहते थे, बड़े गुरुजी ने एक बात कही अपने मन से, देखो मैंने कुछ लोगों को गुरु बना दिया, अरविंद साधना भी है, ये भी है, मेरे को दामाद कहते थे। अब इनमें से, और मैंने सबको बराबर दिया, मैंने किसी के साथ भेद कपट नहीं किया है। अब इसमें से चलेगा वही जो योग्य होगा, और जो योग्य नहीं होगा, जो नहीं चलेगा, उसके दरवाजे पे कुत्ते भौंकेंगे, कुत्ते भौं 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 करते रहेंगे, कोई नहीं आएगा। चलना है आदमी को अपनी योग्यता से। मैं तो एक गुरु के नाते सबको समान रूप से दे रहा हूँ। अब वो चलेगा अपनी मेहनत से, अपने कर्मों से, अपनी चीज़ों से। ऐसे ही मैं तुम सब शिष्यों को भी यही कहता हूँ, मैं तुम सब शिष्यों को समान रूप से देता हूँ, सबको दिल खोल के लुटाता हूँ। मैंने कभी भी किसी चीज़ में कमी नहीं की कि तुमको दिल, क्योंकि श्री विद्या है। मैं कभी नहीं चाहता कि आप दुखी रहो, दरिद्र रहो, गरीब रहो, पर आपको आपके कर्म ते, और कर्मों का सिद्धांत ऐसा है, तेरे कर्म तेरे साथ जाएंगे, मेरे कर्म मेरे साथ जाएंगे। तू ना मेरे कर्म को बांट पाएगा, ना मैं तेरे कर्म को बांट पाऊंगा। और श्री विद्या में तीन शक्ति है, क्रिया शक्ति है, ज्ञान शक्ति है और कर्म शक्ति है। अब आप सोचते हो मैं पेड़ लगाऊंगा, आपने सो इच्छा शक्ति है ये, आपने सोच लिया मैं पेड़ लगा, आपकी इच्छा अच्छी है, मान लिया मैंने, नमस्कार है, साधु, साधु, साधुवाद है आपकी इच्छा को, उससे होगा क्या?
ज्ञान है, ज्ञान शक्ति तो आपको मालूम है कि हाँ पेड़ लगाना अच्छी बात है, मुझे पेड़ लगाना चाहिए, पर क्रिया शक्ति कौन करेगा? कौन जाएगा जंगल में, गड्ढा खोदेगा, पैसा खर्च करेगा, लाएगा, पानी से डंपर डालेगा, पेड़ लगाएगा, उसको देखने जाएगा, उसको पाल पोस के बड़ा करेगा, कौन करेगा? वो गुरु को करना पड़ेगा, वो आपको करना पड़ेगा। तो मेरे शिष्यों से यही कहना चाहता हूँ कि इन तीनों शक्तियों का समावेश है। ज्ञान है, लोगों में कर्म है, कर्म शक्ति है तो ज्ञान शक्ति नहीं है, ज्ञान शक्ति है तो क्रिया शक्ति नहीं है, क्रिया शक्ति है तो इच्छा शक्ति नहीं है। जब इनका कॉम्बिनेशन बनेगा तब जाके आप एक श्री विद्या युक्त व्यक्तित्व बनेंगे और जीवन के इस उबड़ खाबड़ पड़ा पहाड़ों पे चलते फिरते रहेंगे, हंसते खिलखिलाते रहेंगे। वो चंद्रमा पे चार पांच एस्ट्रोनॉट गए थे और चारों पांचों बदल गए। जब पृथ्वी पर आए तो उनको वो किस आयाम से लौट कर आए कि उनकी पूरी सोच बदल गई, पूरी थिंकिंग बदल गई, वो स्पिरिचुअल हो गए। लैंडिंग ऑन द मून. तो आप क्या आपके सोचते ये जब मैं इस जगह पे उतरा हूँ तो इधर दिखाओ जरा, इधर दिखाओ, ये जगह भी कोई मंगल ग्रह से और आ, क्या कहते हैं चंद्रमा से ज़्यादा बकवास थोड़ी थी, यहाँ कुछ नहीं था, बिल्कुल उजाड़ उजाड़, खाली खाली, आड़ी टेढ़ी पड़ी हुई जगह थी ये। ऐसे ही शिष्य होते हैं, जब आप मुझे मिलते हो तो आपका जो हृदय होता है, द ग्राउंड होता है, वो just like landing on moon. मुझे तो हर एक दीक्षा के साथ एक ऐसा ग्राउंड मिलता है, द ग्राउंड मिलता है जहाँ पे मंगल ग्रह जैसा है, चंद्रमा जैसी और अन्य ग्रहों जैसी ज़मीन है, पथरीली ज़मीन है, कोई पेड़ पौधे नहीं है, ऊबड़ खाबड़ है, बकवास है। वहाँ पे जीवन को बसाना है, वहाँ पे जीवन को खड़ा करना है, वहाँ पे फिर से उस व्यक्ति को जीवित करके लहलाना है। तो हर दीक्षा के साथ गुरु को एक द ग्राउंड मिलता है और उस ग्राउंड पे जैसे यहाँ पे सक्सेसफुली काम किया गया है, वैसे वहाँ पे श्री विद्या के माध्यम से आपके पास काम किया जाता है। ये देखो, संसार का सबसे खूबसूरत मोती है, ये पर्ल है, गिफ्ट है, ये कितना खूबसूरत देख रहे हो आप, येलो कलर का है। ये भी देखा करो कभी कभी, आशीर्वाद है तुम लोगों को।